Hello everyone, welcome to this video और मेरा नाम है अमन त्रिवेदी। इस video सीरीज में हम बात कर रहे हैं इंग्लिश की फॉर SSC Exams और इस पर्टिकुलर video सीरीज में हम बात कर रहे हैं vocabulary की। तो हम पढ़ रहे हैं previous year vocabulary. Before we start, आप ऑफिसर्स बैच को ज्वाइन कर सकते हो। This is a complete SSC preparation package. अगर आप किसी भी SSC CGL, SSC CHSL, CPO, MTS, Steno या CGL, CHSL किसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो ये आपका कंप्लीट पैकेज है। इसमें मैथ्स, इंग्लिश, GK, रीजनिंग सब आपको मिल जाता है ओनली वन ट्रिपल नाइन रुपीज में विद नाइन मंथ्स वैलिडिटी। ठीक है, इसके अलावा आप जी जीएस का कंप्लीट बैच ले सकते हो जिसमें आपको राधिका मैम, शिवम सर और हैप्पी सर आपको पढ़ाते हैं। आप जीएस के लिए कंप्लीट पैकेज ले सकते हो। इसके अलावा आप इसके अलावा आप मैथ्स स्पेशल बैच ले सकते हो, द्रोणाचार्य बैच है ये, इसमें आप एनरोल कर सकते हो। And other than that you can enroll in this zero to hero batch. ये आपका कंप्लीट इंग्लिश का बैच है। The language of communication is English in this particular batch. So if you are from a non Hindi speaking state where you can not understand Hindi well, so you can join this batch because in this particular video batch the language, the mode of communication is English. So I have explained everything in English and the video is completely in English. Okay, so आप इस video, इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। इसमें आपको आ, ये प्राइस में आपको ये कोर्स मिलता है। इसके अलावा अगर आप एसएससी की तैयारी करना चाहते हैं, बाइलिंगुअल बैच, जैसे कि ये video आप देख रहे हैं, इस लैंग्वेज मोड में आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस बैच में एनरोल कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको वेबसाइट से कोर्सेज एक्सेस करने हैं तो ये वेबसाइट है हमारी, यहाँ से आप कोर्स एक्सेस कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर video के पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप ऐप को जरूर से डाउनलोड कर लीजिए, ऐप डाउनलोड कर लीजिए। जब आप ऐप डाउनलोड करोगे तो वहां पे आपको पेड क्लासेस दिखेगा, वहां पे आपको कंप्लीट इंग्लिश का कोर्स दिखेगा। वहां से आप यहाँ से इसके नीचे आपको vocabulary, previous year vocab का एक कॉलम मिलेगा, vocab पीवाईक्यूज या प्रीवियस ईयर vocabulary करके मिलेगा। वहां से आपको ये वीडियोस मिल जाएंगे, वहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो शुरू करते हैं अपने आज के video को। बात कर रहे हैं vocabulary के भंडार। पिछले video में हमने <clears throat> जो vocabulary पढ़ी थी एक बार क्विक रिवीजन उसका करेंगे और फिर आगे बढ़ते हैं और क्विकली आगे के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो हमने पढ़ा था कंफ्यूजन, कंफ्यूजन का सिनोनिम हमने पढ़ा था कमोशन, कमोशन का मतलब भी था शोर गुल हल्ला गल्ला, कंफ्यूजन वाली स्टेट। इंट्रेपिडिटी का मतलब मैंने आपको बताया था फियरलेसनेस। इसके अलावा स्टैग्नेशन मैंने बताया था जहां पर चीजें मूव नहीं कर रही हैं, स्टैग्नेंट हो गई हैं। और परयूजल का मतलब मैंने बताया था रीडिंग करना। इसके अलावा सिनोनिम्स के मैंने आपको सिनोनिम्स बताए थे आपको कंफ्यूजन के, bewilderment, bafflement, perplexity, puzzle, puzzlement, mystification, stupefaction, disorientation, befuddle, discomposure, ये सारे सिनोनिम्स आपको बताए थे। इसके अलावा मैंने कुछ इडियम्स भी बताए थे जिनका मीनिंग भी कंफ्यूज होना होता है, जैसे कि at sea, at chicken and egg situation, be at loss, be at wits end, all of a doodah, be another life's great mysteries, a confuse, alphabet soup. ये सारे हमने पढ़े थे। इसके अलावा परयूजल का मतलब मैंने आपको बताया था रीडिंग करना ये हो जाता है। इसके अलावा स्टैग्नेशन मतलब स्थिर हो जाती है। वोग मतलब मैंने आपको फैशन बताया था यहाँ पर, ठीक है। इसके अलावा वोग के सिनोनिम्स हमने देखे थे, fashion, mode, style, trend, taste, fancy, passing, ये हो जाते हैं। अदर देन दैट हमने ये वाला क्वेश्चन देखा था, it's a very tricky question, जहां पर हमने पढ़ा था थ्रेशोल्ड और डॉन आपस में एक दूसरे के सिनोनिम हैं। क्यों हमारा ये आंसर नहीं हुआ, ये भी हमने बात करी थी इसके बारे में। फेयरली का सिनोनिम्स हमने बात करी थे, रीजनेबली, पासनेबली, अबंडेंटली, आपका टॉलरेबली, एडिक्वेटली, ये सारे वर्ड्स थे। थ्रेशोल्ड के सिनोनिम्स थे हमारे point, starting point, brink, verge, edge, dawn, birth, origin, inception या फिर डॉन, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाते हैं। इसके अलावा डॉन के सिनोनिम्स हमने पढ़े थे, इनको क्विक रिवीजन आप वीडियो को पॉज करके कर सकते हैं। इसके अलावा एडवाइज्ड हमने पढ़ा था, यहाँ पर आंसर हो जाता है प्रेस्क्राइब्ड। प्रोस्क्राइब का मीनिंग क्या है, प्रिवेंट का मीनिंग क्या है, प्रेजेंटेड, ये हमने सब पढ़ा हुआ है। डायग्नोज क्या होता है, इसके अलावा एडवाइस क्या होता है, प्रेस्क्राइब क्या होता है, प्रोस्क्राइब क्या होता है, बिनाइन क्या होता है, मेलाइन क्या होता है, इन सारी चीजों को हमने पढ़ा है। ऑटोप्सी क्या होता है, बायोप्सी क्या होता है, ये सारी चीजें हमने पढ़ी हैं। अनएक्नॉलेज मैंने आपको बताया था, अनआइडेंटिफाइड हो जाएगा यहाँ पर। फ्रूशन मतलब हमने बताया था अकम्प्लिशमेंट, इसके अलावा कंसीलमेंट मतलब छुपाना, डिसअपॉइंटमेंट मतलब निराशा, नरिशमेंट मतलब पोषण देना, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी मतलब योग्य होना। इसके बाद हमने कॉम्पिटेंट के सिनोनिम्स देखे थे, साथ ही साथ हमने बात करी थी कॉम्पिटेंट, कैपेबल, एफिशिएंट और एबल में डिफरेंस क्या है, इसके बारे में भी डिटेल में बात करी है पिछले वीडियो में। जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा है देख लीजिएगा। ये जो मैं क्विक रिवीजन कर रहा हूँ पिछले वीडियो का है, इसलिए मैं क्विक रिवीजन कर रहा हूँ। स्पोरेडिक मतलब छुटपुट रेनफॉल बताया था, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको आंसर ओकेजनल बताया था। इसके अलावा रिपीटेटिव एंड डायरेक्ट, ये सारी चीजों को हमने डिटेल में बात करी, इसके एंटोनिम्स को भी हमने पढ़ा था। स्पोरेडिक के सिनोनिम्स थे हमारे occasional, infrequent, irregular, periodic, periodical, scattered, patchy, isolated, odd, uneven, intermittent. और एंटोनिम्स थे हमारे frequent, regular, steady, continuous, incessant, ceaseless, unceasing, constant, continual, unabating, interminable, ये सारे सिनोनिम्स हमने इसके पढ़े हैं। अनाउंस का सिनोनिम हमने पढ़ा था एडवर्टाइज करना, डिनाउंस मतलब क्रिटिसाइज करना, सीक्रेट छुपाना, हाइड छुपाना। इसके अलावा हमने पढ़ा था अनाउंस के सिनोनिम्स हमने पढ़े थे make public, to spill the beans, reveal, divulge, intimate, noise abroad, proclaim, promulgation, ये सारे सिनोनिम हमने पढ़े हैं। साथ ही साथ डिनाउंस के सिनोनिम हमने पढ़े थे कंडेम करना, क्रिटिसाइज करना, flay, hit out, castigate, besmirch, vilify, malify, आपका बेस्मिर्च। इसके अलावा find fault, revile, fulminate against, ये सारे वर्ड्स हमने पढ़े। ट्रांजिएंट का भी हमने सिनोनिम पढ़ा था। ट्रांजिएंट का मतलब मैंने आपको टेम्परेरी बताया था। ट्रैप मतलब यू, आप ट्रैप में फंस गए मतलब जाल में फंस गए, you are trapped. Rajkumar Rao की मूवी भी थी ट्रैप्ड, जहां पर वो एक फ्लैट में फंस जाता है, एक अपार्टमेंट में फंस जाता है। ट्रांसफॉर्म, ट्रांसमिट हमने पढ़ा है। इसके अलावा हमने इसमें ही आगे हमने ये सिनोनिम्स पढ़े थे, साथ साथ हमने ट्रांसिएंट, ट्रांजिएंट, ट्रांजिटरी, एफेमरल और फ्लीटिंग का भी सिनोनिम्स का भी मीनिंग डिफरेंस पढ़ा था। यहां से हमें बातचीत आगे बढ़ानी है। तो अब जो मैं इतनी देर से आ, आ, शंकर महादेवन बड़ा हुआ बना हुआ था वो वाले गाने का, ब्रेथलेस सॉन्ग का, आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
I did not want to, uh, invest that too much time over there, so that is why मैंने उसको थोड़ा क्विकली कर दिया। जिन्होंने वो video नहीं देखा है, आप अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आपको यूट्यूब चैनल पर जाइएगा, आपको पीछे के वीडियोस में ये मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, या फिर आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो मिल जाएगा। और अगर आप ऐप पर देख रहे हो तो आपको पिछला video मिल ही जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हो। ऐप पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हो कि इनका ये फ्री है। ठीक है, बात करने जा रहे हैं मॉरल, uh, सिनोनिम्स की। Select the most appropriate synonym of the given word. Word है हमारा मॉरल। ठीक है, अब यहाँ पर शब्द हमें दिए हैं सिम्फनी, एथिकल, ऑनरेबल और गॉडलीनेस। ठीक है, शब्द है हमारा मॉरल, सिम्फनी, एथिकल, ऑनरेबल और गॉडलीनेस। अगर आप ध्यान दो तो शब्द कोई इतने डिफिकल्ट नहीं पूछे गए हैं। ठीक है, लेकिन यदि, हालांकि ये टीयर वन का है, बट यदि यही टीयर टू में पूछा जाता है तो अगर यहाँ पर हम छोटी सी माइनर सी मिस्टेक कर देंगे तो हमारे लिए समस्या हो जाएगी, क्योंकि क्वेश्चन बहुत इजी है, बस आंसर इसका थोड़ा सा आपको ट्रिकी है। सिम्फनी, एथिकल, ऑनरेबल और गॉडलीनेस। अब यहाँ पर एथिकल भी आंसर आपको लग सकता है, यहाँ पे गॉडलीनेस भी आपको आंसर लग सकता है, ऑनरेबल भी आपने पढ़ा हुआ है और साथ ही साथ आपने सिम्फनी भी पढ़ा हुआ या सुना हुआ तो होगा ही। सो आंसर इसका हो जाएगा हमारा सिंपली मॉरल। मतलब क्या होता है? मॉरल ऑफ द स्टोरी, हम पढ़ते हैं ना, मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है। इसके अलावा हमने ये भी पढ़ा होगा क्या बहुत ही, आप बहुत ही अमॉरल व्यक्ति हो या इमॉरल व्यक्ति हो, यानी कि बहुत ही अनैतिक। तो मॉरल का जो हिंदी अर्थ है वो हो जाता है नैतिक, करेक्ट। और इसी से बनता है मोरालिटी। मोरालिटी क्या हो जाता है? मोरालिटी हो जाता है नैतिकता। ये क्या हो जाता है? I T Y लग गया तो क्या बन जाएगा? एब्स्ट्रैक्ट नाउन, करेक्ट। तो आंसर हमारा यहाँ पर सिंपली क्या हो जाएगा? एथिकल। क्योंकि अगर आप सभी, आप में से मतलब कुछ लोग जानते होंगे यूपीएससी में किसका पेपर होता है? एथिक्स का पेपर होता है। तो एथिक्स में वो बेसिकली यही पढ़ा रहे हैं कि एथिक्स में आपको क्या-क्या करना चाहिए, क्या नैतिक रूप से सही है, क्या नैतिक रूप से सही नहीं है। तो मोरल का आंसर हो जाएगा हमारा एथिकल। ऑनरेबल का मतलब हो जाता है सम्माननीय, ठीक है, ऑनरेबल का अर्थ हो जाता है सम्माननीय। गॉडलीनेस मतलब हो जाता है पवित्रता से, गॉडलीनेस का अर्थ हो गया पवित्रता से, गॉडलीनेस का अर्थ हो गया पवित्रता से। तो इसका सिनोनिम अगर हमें लिखना होगा तो हम लिखेंगे सेक्रेड या फिर चेस्ट, जो बहुत ही पवित्र है, ठीक है, उस सेंस में आएगा।
सिम्फनी के कूलर आते हैं, आप सभी लोगों ने देखा होगा सिम्फनी के कूलर आते हैं। सिम्फनी क्या मीनिंग क्या होता है? सिम्फनी है an elaborate musical composition for full orchestra. तो एक बेसिकली एक तरीके का एलेबोरेट म्यूजिकल कंपोजिशन है फॉर फुल ऑर्केस्ट्रा सिम्फनी, ठीक है। एथिकल यहाँ पर अर्थ हो जाएगा। बात कर लेते हैं मॉरल के सिनोनिम्स की। तो सबसे पहला सिनोनिम हो जाता है हमारा एथिकल, बिल्कुल परफेक्ट सिनोनिम है मॉरल का सिनोनिम एथिकल। वर्चुअस होना, गुड होना, राइटियस होना, एकदम सही होना, upright, upstanding, high minded, right minded, principled मतलब सिद्धांतवादी, प्रिंसिपल्ड पर्सन है, प्रॉपर। ध्यान दीजिए ये वाला जो प्रिंसिपल है ये होता है सिद्धांत, और ये वाला जो प्रिंसिपल है ये होता है प्रधान। ये दोनों ही बहुत आवश्यक टर्म है, ठीक है। प्रिंसिपल सिद्धांत और ये प्रिंसिपल प्रधान यानी प्राइमरी हो जाता है ये। तो इंपॉर्टेंट इसलिए है, एग्जाम में कई बार इन पे बेस्ड एरर्स पूछी जाती हैं, इसलिए ये आवश्यक हो जाता है, ठीक है। इनकरप्टिबल, ऑनेस्ट, जस्ट। जस्ट का मतलब देखिए, एक तो जस्ट एडवर्ब के सेंस में आता है कि I have just went there मतलब अभी गया हूं, और ही इज जस्ट मतलब ही इज ऑनेस्ट, ठीक है। ऑनरेबल, इसके अलावा जस्ट हो जाता है, नोबल होगा, स्क्रपुलस, रेस्पेक्टेबल, डिसेंट, इररिप्रोचेबल, ध्यान दीजिए irreproachable, truthful, law abiding, clean living, chaste, pure, blameless, sinless, ठीक है। अब यहां पर यदि ये मान लीजिए क्वेश्चन में एथिकल आंसर नहीं देता है और ऑप्शन क्वेश्चन हमारा ना मोरालिटी होता, ठीक है, तो फिर आंसर हमारा गॉडलीनेस भी हो जाता, क्योंकि गॉड आपका मोरालिटी क्या है, मोरालिटी आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, गॉडलीनेस भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, तब गॉडलीनेस आंसर हो सकता था। वो एक फार सिनोनिम हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया चेस्ट मतलब पवित्र होता है, तो ये इसका सिनोनिम है, वो भी हो सकता है, डिपेंड करेगा क्वेश्चन के ऊपर क्या पूछना चाह रहा है, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा अगला फॉर राहुल। देखिए आप एक चीज ये ध्यान दीजिए कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जहां डायरेक्ट सिनोनिम पूछ रहा है, कुछ क्वेश्चन इस तरीके के भी मिल रहे हैं जहां पर आपको शब्द दिया और सिनोनिम पूछ रहा है। For Rahul everything was a modern experience until he stepped on to the field. Option अभी थोड़ी देर के लिए हम हाइड कर लेते हैं, थोड़ी देर के लिए ऑप्शंस को नहीं देखते हैं। तो वो क्या कहना चाह रहा है कि राहुल के लिए सब कुछ जो था एक्सपीरियंस, जब तक वो फील्ड पे नहीं गया तब तक उसके लिए बहुत ही मॉडर्न एक्सपीरियंस था, यानी बहुत ही नया एक्सपीरियंस था, बहुत ही नया अनुभव था, वो ये कहना चाह रहा है। ऑप्शन में हमारे दिया गया है फ्लैशी, न्यू, ग्लोबल और एशियाटिक, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, अर्थ आंसर हमारा यहाँ क्या हो जाएगा, हमने अभी पढ़ा for Rahul everything was a modern experience until he stepped on to the field. Modern experience था, कैसा एक्सपीरियंस था, नया अनुभव था। यदि नया अनुभव था तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, न्यू। इसमें कोई इतनी मुश्किल बात थी ही नहीं। फ्लैशी क्या हो जाता है, फ्लैशी याद रखना है तो सिंपल सी याद, बात याद रखो, फ्लैशी फ्लैश टॉर्च से बना है, फ्लैशी याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है आप नाम याद रख लो, हार्दिक पांड्या, ठीक है। फ्लैशी याद रखना है तो बेस्ट वर्ड है, बेस्ट बेस्ट पर्सन है आपके लिए हार्दिक पांड्या, क्योंकि हार्दिक पांड्या जो पूरा इनका कैरेक्टर है, जो पूरा इनका लाइफस्टाइल है, वो बहुत ही फ्लैशी है, फ्लैशी है, ऑस्टेंटेशियस है, ठीक है, ऑस्टेंटेशियसली अट्रैक्टिव और इंप्रेसिव। मतलब देखो जैसे कि बहुत ही ज्यादा इन, अब इनकी तुम इनका पूरा ऊपर से नीचे तक देखो, जूते पहने हैं ये भी दो तीन लाख से कम के नहीं होंगे, चश्मा पहने हैं वो भी कई लाख का होगा, ये जो चेन है, वॉच है, रिंग है, सब कुछ जो है इनका लाखों का होगा, मतलब ऊपर से नीचे तक ये दस पंद्रह लाख का सामान शायद और ज्यादा का पहने होंगे। तो ये जो लाइफस्टाइल है ये बहुत ही फ्लैशी लाइफस्टाइल है। क्या है? फ्लैशी है। क्यों? क्योंकि ये दिखावा करने में बिलीव करते हैं, तो ऑस्टेंटेशियसली अट्रैक्टिव है और साथ ही साथ अट्रैक्टिव भी लगते हैं, इंप्रेसिव भी लगते हैं। तो ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही ज्यादा शोई है, ऑस्टेंटेशियस है, ऑस्टेंटेशियस मतलब दिखावा करने में बिलीव करता है कि मतलब अगर वो रोलेक्स की वॉच पहन लेगा तो वो बार बार ऐसे करेगा और यार आज ना टाइम सही से नहीं दिख रहा, बार बार दिखाएगा, तो ये फ्लैशी लाइफस्टाइल है, ठीक है। बोल्ड है, अब जो फ्लैशी है वो बोल्ड भी हो सकता है साथ साथ में। अब यहां आ रहा है फ्लैम्बॉयंट। फ्लैम्बॉयंट का दूसरा देखो, फ्लैम्बॉयंट को आप ऐसे याद रखो, बायंसी, इसमें वर्ड आ रहा है बायंट। बॉयंट, आपने बायंसी पढ़ा है? बायंसी को हिंदी में क्या कहते हैं? आ, हिंदी शब्द तो नहीं आता रहा, वो बायंसी का कंसेप्ट आपने पढ़ा ना, पानी में यदि ईंट डालते हैं तो इक्वल एंड अपोजिट फोर्स पानी लगाता है उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के ऊपर जो ऑब्जेक्ट आप पानी में डिप सबमर्ज कर रहे हैं, करेक्ट। तो बायंसी मतलब क्या है, अंदर से देखो फोर्स लगा रहा है। तो फ्लैम्बॉयंट क्या हो गया, जिसके अंदर से उत्साह आ रहा है, बहुत ही उत्साही पर्सन होगा फ्लैम्बॉयंट, बहुत ही जील से भर, भरपूर होगा, जील जस्ट फर्वर से भर, भर, भरपूर होगा और बहुत ज्यादा उत्साह से भरपूर होगा। तो अब जो ऐसा ऑस्टेंटेशियस है वो फ्लैम्बॉयंट भी होगा, वो अब मतलब अंदर से उत्साही तो हो गई, जैसे हार्दिक पांड्या उत्साही भी अंदर से है, ठीक है। कॉन्स्पिकुअस हो जाएगा, ऑब्स्ट्यूसिव हो जाएगा, एक्स्ट्रावेगेंट हो जाएगा, अगेन हार्दिक पांड्या एक्स्ट्रावेगेंट है, एक्सपेंसिव भी हो जाएगा, प्रिटेंशियस भी हो जाएगा। जैसे मैंने बताया ना, प्रिटेंशियस मतलब क्या, दिखावा करना, कि वॉच पहन लिए तो दस बार ऐसे ऐसे करेगा, फिर ऐसे करेगा, फिर ऐसे करेगा, दिखावा करेगा कि हाँ है मेरे पास, ठीक है। वल्गर, अब कई बार जो ऑस्टेंटेशियसनेस है वो आपकी वल्गर हो सकती है, मतलब इतना ज्यादा दिखावा कर रहा है कि यार फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए जो, जो कि बॉलीवुड में कई बार होता है कि जैसे सॉरी हाँ बॉलीवुड में कई बार होता है, यदि आपको याद हो जैसे सुशांत सिंह राजपूत की डेथ पे सिद्धार्थ, शायद उनकी भी अभी डेथ हो गई, सिद्धार्थ नाम था, पूरा नाम नहीं पता, सिद्धार्थ नाम था शायद उनका, वो बॉस में आए थे, तो वो ना किसी छोटी कार से चले गए, तो लोग मतलब तो मीडिया जो पेपराजी था, पेपराजी जानते हो, पेपराजी, पेपराजी सिंपली याद रख लो, पेपराजी एग्जाम में आया भी था ये, इस बार सीजीएल टीयर टू में पेपराजी कौन है? पेपराजी ये वही मीडिया है जो कहता है ना मलाइका जी मलाइका जी, उर्फी जी उर्फी जी उर्फी जी, ये जो जो फोटो खींचते रहते हैं, बेवजह की फा, फालतू की फोटोज खींचते हैं, जो मीडिया है, इसे पेपराजी कहते हैं, ठीक है। एनीवेज, तो ये कई बार जो आपका ऑस्टेंटेशियसनेस है, जैसे मैंने बताया छोटी कार से चले गए थे तो उस पर भी बवाल हुआ था कि सिद्धार्थ मल्होत्रा, शायद सिद्धार्थ मल्होत्रा नाम था, मल्होत्रा नहीं था, कुछ भी है, मुझे नाम नहीं याद आ रहा, उनकी डेथ हो गई अभी, बिग बॉस में आए थे, तो वो छोटी कार से चले गए थे, तो इस पे भी मतलब लोगों ने खबरें लिख दी थी कि वो इस छोटी कार से गए उनके फ्यूनरल में। तो अब वो दिखावा जो है वो वल्गर हो गया वहां पे, मतलब गंदा लगने लगा, तो इसलिए इसका सिनोनिम वल्गर भी हो सकता है, टेस्टलेस भी हो सकता है, इन बैड और पुअर टेस्ट भी हो सकता है, टॉर्डी भी हो जाएगा, ब्रैश। अब वैसे तो ब्रैश का मतलब होता है कि brash, churlish, brazen, brash, churlish, brazen, brash, brash, okay. तो चर्लिश, ब्रेजन, ब्रैश वैसे तो इनका मतलब बदतमीज है, ठीक है, जो बदतमीज है, बहुत बदतमीजी से काम कर रहा है, मिसबिहेव कर रहा है लोगों के साथ, उसे चर्लिश, ब्रेजन, ब्रैश कहेंगे। लेकिन अब जो दिखावा कर रहा है कई बार बदतमीज भी हो सकता है, ठीक है। अगर आप इनको हार्दिक पांड्या को याद करो तो कई बार जब जीटी से शामी जी गंदी बॉलिंग करते हैं तो शामी को घर आ देते हैं, तो वो भी है, तो ब्रैश भी है, ल्यूरिड भी हो जाएगा, गेरिश हो जाएगा, लाउड, गॉडी, गॉडी मतलब भड़कीला, ठीक है, बहुत ही भड़कीला, तड़कता भड़कता, एकदम ऐसा कलर पहन के आएगा एकदम आंखों में चुभ जाए, तो उसे उस सेंस में आएगा गेरिश और गॉडी, लाउड। इसके अलावा क्रूड, अब क्रूड जो है, क्रूड क्या होता है? क्रूड वैसे असभ्य होता है, तो कई बार जो दिखावा कर रहा है वो असभ्य भी दिख सकता है उस सेंस में। ट्रैशी, ट्रैशी क्या है? ट्रैश से बना हुआ है, ट्रैश मतलब क्या होता है? कचरा, तो कई बार दिखावा कचरे को भी हो सकता है, तो ट्रैश उस सेंस में आ गया। ये सारे इसके सिनोनिम हो जाते हैं और इंपॉर्टेंट हैं। अब आप ये समझो कि सिनोनिम में मीनिंग मैं आपको बताता जा रहा हूं, सबके अलग अलग अर्थ भी हैं, लेकिन ये सारे इनके सिनोनिम्स में क्वालिफाई कर रहे हैं। और यदि किसी को लगता है ना कि ये सिनोनिम्स इसके नहीं है, तो बच्चा थोड़ी पढ़ाई करो, डिक्शनरी में जाके देखो सारे सिनोनिम्स इसके हैं, ठीक है, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैं बताते जा रहा हूं। और ऐसा कोई शब्द इनमें से ऐसा नहीं है जो आपके लिए क्वालिफाई ना करता हो एग्जाम में आने का, ठीक है। तो बाकी हमने शब्द सीख लिए थे, एशियाटिक तो हो गया, इसके अलावा ठीक है, ग्लोबल पता ही है आपको। आगे बात करते हैं एग्जॉल्टेशन, ठीक है, सिंपल सी बात है, टी आई ओ एन लगा है इसमें, पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या हो जाएगी? करेक्ट, नाउन हो जाएगी। अब सिनोनिम देखो, ecstasy, T I O N, T I O N, T I O N, मतलब ठीक है। ऑप्शन है डिजेक्शन, इलेबोरेशन और सेटिस्फैक्शन। अब बहुत ही सिंपल वर्ड है, अच्छा वर्ड है, एग्जॉल्ट से बना हुआ है ये, ठीक है, एग्जॉल्ट क्या होती है? एग्जॉल्ट होती है वर्ब हमारी, और एग्जॉल्ट का मतलब हो जाता है किसी की प्रशंसा करना, और कई बार आप प्रशंसा कर रहे हो तो प्रमोट भी कर सकते हो, तो पद में उन्नति करने से भी रिलेटेड आ जाता है। ठीक, अब देखो एग्जॉल्टेशन का से मतलब सिनोनिम हमारा क्या निकल के आया है यहाँ? एक्सटेसी। क्यों निकल के आ रहा है? क्योंकि बाकी जो ऑप्शन है हमारे वो बिल्कुल ही अलग है। डिजेक्शन मतलब किसी को डिजेक्ट, आपने रिजेक्ट कर दिया किसी, डिजेक्शन मतलब निराशा के सेंस में। इलेबोरेशन आपको वो याद होगा, थ्री इडियट्स का बहुत ही फेमस डायलॉग है कि कैन यू प्लीज इलेबोरेट। जब वो कहता है ना कि मशीन क्या है, तो कहता है कोई भी चीज जो हमारा काम आसान करे मशीन है, तो कैन यू प्लीज इलेबोरेट। तो इलेबोरेट करना मतलब डिटेल में बताना, सेटिस्फैक्शन मतलब संतुष्ट करना। तो एग्जॉल्टेशन को समझिए क्या है। एग्जॉल्टेशन है फीलिंग और स्टेट ऑफ एक्सट्रीम हैप्पीनेस। जब आप बहुत खुश फील करते हैं, बहुत ही ज्यादा आप फील करते हैं, आप खुश फील करते हैं, तो उस सेंस में। अब ये समझो मेरी बात, मैंने आपको एग्जॉल्टेशन का मीनिंग बताया, फीलिंग और स्टेट ऑफ एक्सट्रीम हैप्पीनेस, बहुत खुश होना। जैसे ये गोविंदा यहाँ कहता है ना, इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं हुई, तो what was his, he was in the state of ecstasy. ठीक है, एक्सटेसी अगर आप लोगों को पता हो तो एक्सटेसी एक ड्रग भी होता है, एक मतलब मादक पदार्थ भी होता है, एक तरीके का ड्रग भी होता है, और शायद इसे लास्ट स्टेज ड्रग एलएसडीसी को ही कहते हैं। इसमें क्या इंसान एकदम चरम खुशी में पहुंच जाता है, तो एक्सट्रीम हैप्पीनेस को कहते हैं एग्जॉल्टेशन या एक्सटेसी, जो गोविंदा को यहाँ पे हो रही है। ठीक, तो अब यहाँ पे मैंने आपको बताया, अब एग्जॉल्ट मैंने आपको वर्ब भी बताया, तब इसका अर्थ क्या हो जाता है? The action of elevating someone in rank और power, the action of of praising someone और समथिंग हाईली। अब आप ये समझो मेरी बात, मैं आपको यहाँ पे क्या समझाना चाह रहा हूं। जैसे मैंने आपको ये क्वेश्चन दिखाया था, मैंने आपको बताया एग्जॉल्ट का मीनिंग है वर्ब। अब ये चीज समझिए, देखिए एग्जॉल्टेशन के तीन मीनिंग है। एक नाउन में इसका मीनिंग एक्सट्रीम हैप्पीनेस भी है, इसका एक अर्थ जो मैंने आपको बताया था किसी को रैंक में पदोन्नति करना भी है, इसके साथ साथ किसी की प्रशंसा करना भी है। ठीक है, ये इस पे भी बाद में आते हैं। ये तीन अर्थ थे। अब आपको दो मीनिंग पता थे, ये वाला मीनिंग नहीं पता था, तो आप आंसर कैसे मार्क करोगे? इतना पहले ही पता कर लो कि यार डिजेक्शन नहीं होगा, क्योंकि डिजेक्शन मतलब निराशा, निगेटिव वर्ड है। इलेबोरेशन किसी चीज को इलेबोरेट करने से रिलेटेड है, इसका इससे कोई लेना देना नहीं मिल रहा है। सेटिस्फैक्शन संतुष्ट करने से है, तो ये भी नहीं हो सकता। एक्सटेसी मीनिंग तो खुशी से है, हमें जो मीनिंग पता है वो प्रमोशन से है, कोई प्रमोट होगा तो खुश भी होगा, इसलिए आंसर ही मार्क कर सकते हैं। तो इस तरीके से थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। और आज चूंकि मीनिंग कई सारे हैं इसीलिए हम यहाँ पर डिटेल में बात कर रहे हैं, क्योंकि अभी इस मीनिंग के आधार पर सिनोनिम पूछा गया है, इस पे भी पूछा जा सकता है, इसके आधार पर भी पूछा जा सकता है। इसके अलावा फ्लॉक ऑफ लार्क्स को भी एग्जॉल्ट कहते हैं, एग्जॉल्टेशन कहते हैं। ये लार्क इस तरीके की चिड़िया होती है, इस चिड़िया के फ्लॉक, इस चिड़िया के समूह को भी एग्जॉल्ट कहते हैं, तो इसलिए इसे भी यहाँ पर मैंने रखा था।
ठीक, अब बात करते हैं सिनोनिम्स की, तो इसका सिनोनिम हो जाएगा इलेशन, खुशी, exultation, joy, joyfulness, joyousness, rapture, ecstasy, bliss, happiness, delight, gladness, glee. Glee का अर्थ भी खुश होना होता है। इसके अलावा एक्सुबरेंस, एक्सिलरेशन। ठीक है, ये तो इसका एक सिनोनिम हो गया। अब मान लो इस साल ये प्रेज वाले पे पूछ लेगा, तब क्या सिनोनिम होंगे? किसी को प्रेज करना, praising, extolment, acclamation, glory, glorify करना, ग्लोरिफिकेशन, ग्लोरीफाइंग, रेवरेंस मतलब सम्मान देना, revering, veneration, venerating, worship, worshipping, hero worship, adoration, idolization, idolizing, lionization, lionizing, defecation, defecation, defying, defying, homage, tribute, high regard और हाई स्टीम, ये भी इसके सिनोनिम्स हो सकते हैं। तो एटलीस्ट अगर हम पढ़ लेंगे और हमें मीनिंग सारे पता होंगे, so will be able to mark the answer. क्यों? क्योंकि मैंने बताया आपको तीन अर्थ बताए, अगर आपको एक पता है दूसरा अर्थ नहीं पता है तो आप आंसर मार्क नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। कहता है listening to the news of his father's illness Suman left for home with a heavy heart. तो ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। बीमारी का सिनोनिम पूछा है, सिकनेस ऑप्शन में है, डिसइंटीग्रेशन है, डिस्टर्बेंस है, डिसऑर्डर है। तो अगर इतना आसान क्वेश्चन आ जाए तो कई बार हमें लगता है कहीं गलत तो नहीं मार्क कर रहा, तो आंसर सिंपली हमारा इसका हो जाएगा सिकनेस, कुछ है नहीं। डिसइंटीग्रेशन क्या है? इंटीग्रेशन मतलब क्या होता है? इंटीग्रेट करना मतलब ऐड करना, किसी चीज को जोड़ना, समअप करना। इंटीग्रेशन हम मैथ्स में पढ़ते थे, उसमें हम क्या करते थे? सम पहले डिफरेंशिएशन से किसी चीज को टुकड़ों में तोड़ते थे, इंटीग्रेशन से जोड़ देते थे, करेक्ट है। तो इंटी-, डिसइंटीग्रेशन क्या हो जाएगा? किसी चीज को तोड़ना। इंटीग्रिटी क्या होता है? किसी की, किसी की, आ, इंटीग्रिटी पे सवाल उठा रहे हो, उसकी ईमानदारी पे सवाल उठा रहे हो, उसकी, आ, काम करने की उस, आ, की, की ईमानदारी पे सवाल उठा रहे हो। डिस्टर्बेंस पता है, डिसऑर्डर पता है, इसमें कुछ था नहीं। अगले सवाल पर आते हैं। The present paper throws light on the nexus between the academic performance and mental health of children. तो ऑप्शन है यहाँ पर लिंक, अलाइनमेंट, इनकॉन्ग्रुएंस और डिस्प्यूट। अब एक एक करके ऑप्शन रखते जाते हैं, आंसर देख लेंगे। The present paper throws light on the link between academic performance and mental health. Yes, link हो जाएगा यहाँ पर सिंपली कनेक्शन। नेक्सस का अर्थ क्या है? लिंक या फिर कनेक्शन। अलाइनमेंट क्या होता है? आप लोग कार लेके जाते हो या बाइक के व्हील्स को हम अलाइन कराते हैं कि प्रॉपर अलाइनमेंट हो जाए, एकदम सही तरीके से अलाइंड रहें। डिस्प्यूट विवाद होता है। इनकॉन्ग्रुएंस, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल पढ़े हैं मैथ्स में। कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में क्या होता है कि ये, हाँ, ये ट्रायंगल उस ट्रायंगल को पूरी तरीके से कवर कर ले तो वो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है। ठीक है, इनकॉन्ग्रुएंस है मतलब कवर नहीं कर रहा, यानी कि विषमता है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा लिंक हमारा यहाँ पर लिंक। ठीक है, इनकॉन्ग्रुएंस क्या हो जाता है? इनकॉन्ग्रुएंस या इनकम्पैटिबल। अब मान लीजिए इनकॉन्ग्रुएंस में विषमता है, आपको जैसे मैंने बताया ना कि मान लो ये ट्रायंगल है, अब ये ट्रायंगल इस ट्रायंगल को पूरी तरीके से कवर कर ले तो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल हो जाएंगे, और नहीं कवर कर रहा है तो इनकॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। अब आप और आपकी गर्लफ्रेंड के बीच में समानता होनी चाहिए, एक दूसरे को की भावनाओं को अच्छे से समझना चाहिए। यदि आप इनकॉन्ग्रुएंट हैं तो आप इनकम्पैटिबल भी होंगे, आप एक दूसरे की बात को नहीं अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। नेक्सस हम लिंक को कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट वर्ड है, ध्यान रखना है कि police is trying to find out the nexus between the mafia and the bureaucrats, तो लिंक की बात कर रहा है, ठीक है। डिस्प्यूट विवाद है, पता है। आगे बढ़ते हैं। If we want to progress, if you want to progress we must sometimes embrace, embrace मतलब गले लगाना, म्यूटेट। अब ये इंपॉर्टेंट है, म्यूटेट में ऑप्शन दिया है change, incise, intimate, sorry imitate और रेप्लिकेट। तो म्यूटेट क्या होता है? म्यूटेट वर्ड आप लोगों ने सुना होगा, म्यूटेशन, ठीक है। <clears throat> जैसे अभी जब कोविड थोड़े समय पहले पे एकदम से कोविड आया हुआ था, तो कई बार ये बात चर्चा में चल रही थी कि वायरस म्यूटेट कर रहा है, वायरस के स्ट्रक्चर में म्यूटेशन हो रहा है। तो म्यूटेट कर रहा है या म्यूटेशन हो रहा है मतलब अपनी फॉर्म को बदल रहा है। तो म्यूटेट कर रहा है मतलब फॉर्म बदल रहा है, अर्थ हो जाएगा हमारा चेंज करना। इंसाइज क्या होता है? इंसाइज आपने पढ़ा होगा, इंसीजर। इंसीजर क्या होते हैं? इंसीजर हमारे दांत होते हैं, ये जो नुकीले वाले दांत होते हैं इंसीजर होते हैं। तो इंसाइज कर रहा है, इंसीजर्स का काम क्या होता था बेसिकली कि पहले इंसान मांस वगैरह खाता था, उसको फाड़ने का काम करता था। तो इंसीजर क्या करेगा? इंसाइज मतलब किसी चीज को कट करना, फाड़ना। इमिटेट करना मतलब होता है किसी को कॉपी करना, किसी की नकल करना। You are imitating him यानी उसकी नकल कर रहे हो, आप कॉपी कर रहे हो। रेप्लिकेट करना मतलब होता है हूबहू कॉपी बनाना, किसी चीज को रेप्लिकेट करना, बिल्कुल वैसे ही कॉपी बनाना। तो अगर आपने एक्समैन मूवी देखी है तो ये जो एक्समैन का कैरेक्टर है, जो बेसिकली मेनली एक्समैन है, मुझे नाम नहीं पता इनका जो भी है, तो ये क्या है, म्यूटेशन होता है इसमें बेसिकली कि चेंजेस होते हैं इसके फॉर्म में। या आपने क्रिश देखी हो तो क्रिश टू में शायद जो कंगना रनौत का कैरेक्टर है वो भी म्यूटेशन से बना है, चेंजेस कर दिए गए उनके जीनी जीन स्ट्रक्चर में, ठीक है। इंसाइज मतलब क्या है? मार्क और डेकोरेट एन ऑब्जेक्ट और सरफेस विद अ कट और कट्स। जैसे मैंने बताया इंसीजर आपके दांत से याद रखना है आपको, दांत होते हैं इंसीजर हमारे, ठीक है। किसी चीज को कट करना, इमिटेट कॉपी करना, रेप्लिकेट एग्जैक्ट हूबहू कॉपी बनाना, ठीक है। चलिए म्यूटेट याद रखना है, म्यूटेशन से चेंज होते हैं जो अभी आपके। अगला वर्ड है हमारा मैग्नीफाई। अब मैग्नीफाई क्या है? ऑप्शन दिए है हमारे अंडर एम्फसाइज, मिनिएचर, एक्सपैंड और मैग्नानिमस, ठीक। मैग्नीफाई करना क्या होता है? मैग्नीफायर ग्लास होता है, मैग्नीफाइंग ग्लास। मैग्नीफाइंग ग्लास क्या करता है? किसी छोटी चीज को बड़ा करके दिखाता है। जैसे कि मान लीजिए मैं आपको दिखाऊं, ये क्या है, ये मैग्नीफाई कर रहा है। ये जो ग्लास है, ये तरीके का जो स्ट्रक्चर बन के आ जा रहा है, ये क्या करता है? मैग्नीफाई तो कर रहा है, छोटा सा लिखा था जो बड़ा कर दे रहा है, इसको कहते हैं मैग्नीफाई करना। एम्फसाइज करना क्या होता है?
एम्फसाइज करना क्या होता है? एम्फसाइज करना होता है किसी की बात पे जोर डालना, किसी की बात पे जोर डालने के लिए आता है एम्फसाइज करना। अंडर एम्फसाइज करना मतलब किसी की बात को कम करना। मिनिएचर मतलब छोटे छोटे, आपने वीडियोस देखे होंगे आजकल यूट्यूब वगैरह पे खूब वायरल होते हैं जिसमें छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स लेकर कुछ करते हैं, आईफोन का मिनिएचर वर्जन बना देंगे, मतलब छोटा सा। एक्सपेंड करना मतलब किसी चीज को फैला देना। मैग्ना, मैग्ना का मतलब होता है बिग, ठीक है। और एनिम मतलब होता है स्पिरिट या फिर माइंड, ठीक है। OUS किसी में लग जाता है तो वो बन जाता है एडजेक्टिव, ठीक है। तो मैग्नानिमस, मैग्ना मतलब बिग, एनिम मतलब स्पिरिट या फिर माइंड। तो जिसका दिल बहुत बड़ा है, आत्मा बहुत बड़ी है, तो मैग्नानिमस पर्सन है, मतलब बहुत ही लिबरल पर्सन है, बहुत ही अच्छा व्यक्ति है, ठीक है, उसे कहेंगे मैग्नानिमस पर्सन, ठीक। तो ये तो उस सेंस में आ गया। ये जो मैंने बताया था मैग्नीफाइंग ग्लास, ये कर क्या रहा है? ये एक्सपैंड ही तो कर रहा है, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? एक्सपैंड कर देना, ठीक है। मैग्नीफाई करना, जैसे वो राजू सर होता है ना, टॉर्च मार टॉर्च मार, तो वो क्या करेगा? मैग्नीफाई कर देगा उस पर्टिकुलर पर्सन को, ठीक है। तो एक्सपैंड कर देना इसका सिनोनिम हो जाएगा, ठीक। बात कर लेते हैं सिनोनिम्स की मैग्नीफाई की। तो किसी चीज को एनलार्ज कर देगा, बूस्ट कर देगा, जैसे बूस्ट आते हैं ना, बूस्टर पैक आता है, बूस्ट कर दे, चीज, किसी चीज की एनर्जी को बढ़ा दे, इनहेंस कर देगा, मैक्सिमाइज भी कर देगा, इंक्रीज कर देगा, ऑगमेंट कर देगा। ये वर्ड याद रखिए, इंपॉर्टेंट है, ऑगमेंटेशन। ऑगमेंटेशन मतलब किसी चीज को इंक्रीज करना, वैल्यू इंक्रीज करना, एक्सटेंड कर देगा, एक्सपैंड कर देगा, एम्पलीफाई कर देगा। वो गाना था ना, तू मेरी बुफर तू मेरी, मैं तेरा एम्पलीफायर। तो एम्पलीफायर में बेसिकली क्या होता है? एम्पलीफायर म्यूजिक बढ़ाता है। आपने ट्वेल्थ में भी एम्पलीफायर का हम लोगों ने अगर मॉडल डायोड वगैरह में एम्पलीफायर पढ़ा होगा, तो वो क्या करता था? एम्पलीफाई कर देता था कि दो वोल्ट की करंट आ रही है तो उसको चार वोल्ट की बना देगा, एम्पलीफाई कर देगा। इंटेंसिफाई कर देगा, किसी चीज की इंटेंसिटी को बढ़ा देना, हाइटन कर देना, डीपन कर देना, ब्रॉडन, वाइडन, डायलेट। डायलेट मतलब आप समझते हैं जो हमारी कॉर्निया है, जैसे आप अगर कभी ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के पास जाएं, किसके पास जाएंगे? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट की स्पेलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट की स्पेलिंग इंपॉर्टेंट क्यों है? हम बोलते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, लेकिन जब लिखते हैं तो पीएच लगाते हैं, ध्यान रखना है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट अगर किसी भी शब्द में आईएसटी लगता है तो वो एक्सपर्ट हो जाता है, लॉजी मतलब स्टडी हो जाता है। तो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट क्या हुआ? जो आंखों का डॉक्टर है, आई डॉक्टर है, उसे क्या कहते हैं? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा जब आप डॉक्टर के पास जाते हो तो वो क्या करता है? आपका चश्मा नापता है, तो ऑप्टोमेट्रिस्ट कहते हैं।
ऑप्टोमेट्रिस्ट कहते हैं जो आपका विजन मेजर करता है, जो व्यक्ति आपका विजन मेजर करता है कि कितना नंबर का चश्मा लगेगा तुम्हारे, उसे ऑप्टोमेट्रिस्ट कहते हैं। और जो व्यक्ति आपका चश्मा बनाता है उसे ऑप्टिशियन कहते हैं। ठीक है, तो याद रखना है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आंखों की बीमारी को बताएगा, देखेगा, डॉक्टर है वो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट है। ऑप्टोमेट्रिस्ट वो है जो चश्मा नापेगा, जैसे चश्मे की दुकान पे सब पे ऑप्टोमेट्रिस्ट होता है, वो चश्मा नापता है कि आपकी माइनस टू आएगा, माइनस फोर आएगा। और ऑप्टिशियन वो है जो चश्मा बना रहा है, वो ऑप्टिशियन का काम करता है। ठीक है, ध्यान रखना है। इसके अलावा आपका कॉर्निया स्पेशलिस्ट होते हैं। कॉर्निया आपको पता ही है जो कॉर्निया होता है हमारा। तो हाँ, हम बात कर रहे थे डायलेट की, तो ये इसकी बात इसलिए आई क्योंकि जब आप डॉक्टर के पास जाते हो, कभी ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के पास जाओ, तो अगर उसको आंख को देखना है, आपके आंख में एक आई ड्रॉप डालता है, उससे आपकी जो कॉर्निया है वो डायलेट हो जाती है। डायलेट होने का मतलब कॉर्निया जो अगर हमारी थोड़ी छोटी खुली होती है उसको बड़ा खोल देते हैं सो that वो आंख के अंदर देख पाए, तो डायलेट कर देते हैं, मतलब उस छोटे से छेद को बड़ा कर देते हैं। तो that is what dilation is, and इसीलिए सिनोनिम हो जाता है हमारा डायलेट। ठीक है, एक तो ये हो गया। मैग्नीफाई का दूसरा अर्थ देखो क्या है, दूसरा अर्थ हो जाता है एग्जैजरेट। एग्जैजरेट क्या होता है कि किसी छोटी सी बात को बढ़ा चढ़ा के बताना। भाई आज पता है क्या हुआ, अरे भाई साहब मैं जा रहा था, भाई दो सौ की स्पीड से गाड़ी आ गई, गाड़ी आई है पचास की स्पीड से, वो दो सौ, एग्जैजरेट कर रहा है, बढ़ा चढ़ा के बता रहा है, that is exaggeration. Over state करना, ओवर एम्फसाइज करना, ठीक है, over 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 play करना। तो ओवर एम्फसाइज से आपको एक बात समझ आ रही है क्या, कि अगर ये इसका एंटोनिम पूछता, अगर ये इसका एंटोनिम पूछता तो अंडर एम्फसाइज हो जाता, समझ रहे हो। तो ओवर एम्फसाइज इसका सिनोनिम है। ड्रामेटाइज कर दे रहा है, बहुत बढ़ा चढ़ा के बता रहा है, कलर भी कर दे रहा है, एम्ब्रॉयडर कर दे रहा है। एम्ब्रॉयडरी क्या होता है, कढ़ाई कर दे रहा है, तो ये भी सिनोनिम हो गया इसका। क्यों? क्योंकि वो उस चीज की सुंदरता को बढ़ा दे रहा है। एम्बेलिश करना भी होता है, सजाना होता है किसी चीज को, तो एम्बेलिश करना भी किसी चीज की सुंदरता को बढ़ा देता है। तो मैग्नीफाई क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। इनहेंस भी इसका सिनोनिम हो जाएगा। इन्फ्लेट करना, इन्फ्लेशन जानते हैं, इन्फ्लेशन मतलब महंगाई में बढ़ा बढ़ोतरी होती है तो इन्फ्लेशन होता है। इन्फ्लेट कर देना किसी भी चीज की कीमतों, किसी भी चीज को बढ़ा देना, तो ये भी सिनोनिम हो जाएगा। एम्पलीफाई हमने पहले ही बताया। कुछ आपके इडियमेटिक हैं उनको आप ध्यान रखिए। Make a mountain of a mole hill, ये इंपॉर्टेंट है। क्यों? Make a mountain of a mole hill मतलब छोटी सी बात का बतंगड़ बना देना कि कल तुमने कॉल नहीं किया, क्यों नहीं किया, इस बात पे पूरा बढ़ जाओ, एकदम लड़ जाओ, तो ये क्या है, make a mountain of mole hill, तो उसे कहते हैं। Make a big thing out of किसी भी चीज की बहुत बड़ी बड़े बना देना, ब्लो अप कर देना या blow up out of a all proportion, या draw the long bow, important है, इडियम एग्जाम में पूछे गए हैं। ड्रॉ द लॉन्ग बो मतलब, बो मतलब धनुष और आपने उसको ऐसे खींच रखा है, तो छोटी सी बात को आप ऐसे खींच दो तो क्या हो गया, ड्रॉ द लॉन्ग बो, यानी कि आपने बात को बढ़ा चढ़ा के पेश किया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैग्नानिमस मैंने पहले बताया आपको, जेनरस और forgiving person specially towards a rival और लेस पावरफुल पर्सन। मैंने आपको बताया इसका सिनोनिम क्या है, मैग्ना से बना हुआ है वर्ड, मैग्ना मतलब बिग और एनिमस मतलब दिमाग से है, तो मैग्नानिमस हो गया आपका मैग्नानिमस पर्सन, ठीक है। ये वर्ब नहीं है, ये एडजेक्टिव है आपका, ठीक है। सिनोनिम हो जाते हैं हमारे इसके, इंपॉर्टेंट है सिनोनिम ध्यान रखना है। जेनरस हो जाता है, चैरिटेबल, बेनेवोलेंट, बेनिफिशिएंस। मैग्ना और बेने का अर्थ भी होता है गुड, बेने मतलब होता है गुड और मैले मतलब हो जाता है बैड, ठीक है। इसीलिए मेलाइन, बिनाइन मतलब हो जाता है जो चीज ठीक हो जाएगी और मेलाइन मतलब खराब हो जाएगी। किसी की छवि को मेलाइन करना मतलब किसी की छवि को धूमिल करना, ठीक है। इसी से आता है मैलिस, ठीक है, to have bad blood about somebody, bad blood, ठीक है। तो मैलिस मतलब आपके अंदर किसी को लेकर दुर्भावना है, that is called malice, या फिर इल विल. इन तीनों का ही अर्थ हो जाता है दुर्भावना। किसी को लेकर आपके अंदर दुर्भावना यदि है तो उसे मैलिस, इल विल या फिर बैड ब्लड कह सकते हैं, ठीक है। मेलाइन मतलब दो अर्थ मैंने बताया कि जैसे यदि कोई ट्यूमर है तो वो यदि बिनाइन है मतलब ठीक हो सकता है, मेलाइन है या फिर मेलिग्नेंट है मतलब वो इनक्यूरेबल है। किसी की छवि को मेलाइन करना, किसी की छवि को धूमिल करना, ठीक है। तो बेनेवोलेंट, बेनिफिशिएंट ये अच्छे वर्ड हो जाते हैं। Open handed, big hearted, great hearted, munificent, ये भी ध्यान रखना है। बाउंटीफुल का और बाउंटीफुल का एक अर्थ प्रचुर मात्रा भी होता है। बाउंटीफुल मतलब प्रचुर मात्रा में, in a good amount, plentiful, ये अर्थ भी होता है, ठीक है। अब इसका अर्थ यहां पर सिनोनिम क्यों हो जाएगा, जो प्रचुर मात्रा में किसी चीज है मतलब बिग, बड़ा हृदय वाला है, लिबरल है, हैंडसम है, प्रिंसली है, ऑल्ट्रिस्टिक है। ऑल्टर ऑल्ट्रिस्टिक पर्सन मतलब जो दूसरों की मदद करे, ठीक है। काइंड है, काइंडली है, फिलेंथ्रोपिक, फिल मतलब होता है लव, एंथ्रोप मतलब हो जाता है मैनकाइंड, ठीक है। तो फिलेंथ्रोपिक मतलब हो गया वह व्यक्ति जो मनुष्यता की मदद कर रहा है, लोगों की हेल्प करना चाह रहा है, मानव समाज सभ्यता की हेल्प कर रहा है, लोगों की हेल्प करने के सेंस में आ जाता है फिलेंथ्रोपिक। जैसे आपके नीता अंबानी मतलब चैरिटी कर रहे हैं, डोनेशन दे रहे हैं, उसे कहेंगे। शिवेलरस, ध्यान रखिएगा शिवेलरस इंपॉर्टेंट वर्ड है। शिवेलरस मतलब बहुत ही अच्छा व्यक्ति, नोबल पर्सन हो जाता है, जो बहुत ही जिसकी क्वालिटीज बहुत नोबल है, बहुत अच्छी हैं, उस सेंस में आता है शिवेलरस, नोबल।
Unselfish, selfless, self sacrificing, ungrudging, जो ग्रज नहीं रख रहा है। जैसे मान लो आपने किसी को, आप गए और आपने एक दिन बाइक नहीं दिया, हमेशा बाइक देते थे और एक दिन नहीं दी, तो आपके अंदर आ, कोई ग्रज नहीं आया, आप तो वो अनग्रजिंग पर्सन हो गया, मतलब अच्छा व्यक्ति हो गया। अनस्टिंजिंग, ठीक है, स्टिंजिंग पर, सॉरी अनस्टिंटिंग, फॉरगिविंग पर्सन है, मर्सीफुल पर्सन है, लीनियंट पर्सन है, इंटेलिजेंट पर्सन है, क्लीमेंट पर्सन है। क्लीमेंट एटली से याद रख लो, Clement Attlee was not so magnanimous but clement means magnanimous, ठीक है, क्लियर है, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं सारे, आगे बढ़ते हैं। अगला है deliberate. It was a deliberate attempt to malign my image, मतलब जानबूझकर किया गया। तो सिनोनिम है हमारा कैजुअल, रस्ड, प्लान्ड और हेस्टी। हेस्टी मतलब जल्दीबाजी में, रस्ड मतलब जल्दी, कैजुअल मतलब ऐसे ही नॉट फॉर्मल। तो प्लान्ड हो जाएगा इसका सिनोनिम, क्योंकि it was a deliberate attempt to, मैंने जैसे कहा it was a it was a deliberate attempt to malign my image. तो डेलिबरेट मतलब जानबूझकर किया गया, मेलाइन मतलब किसी की छवि को धूमिल करना। तो मेरी इमेज को खराब करने के लिए ये जानबूझकर किया गया अटेम्प्ट था, यानी प्लान्ड अटेम्प्ट था। तो अर्थ हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा हमारा यहाँ प्लान्ड, ठीक है। डेलिबरेट मतलब मैंने आपको क्या बताया, डन कॉन्शियसली एंड इंटेंशनली, मतलब जानबूझकर आपने कोई कार्य किया है तो उसे डेलिबरेट कहेंगे हम। Engage in long and careful consideration, verb के सेंस में, मतलब अब एक अर्थ तो मैंने आपको एडजेक्टिव के सेंस में इसका बताया जो जानबूझकर किया गया, वर्ब के सेंस में इसका अर्थ सोचो। Deliberate, I am deliberating over this thought, I am deliberating over this thought, मतलब I am deliberating over this thought मतलब मैं इस थॉट के बारे में विचार कर रहा हूं, ठीक है। डेलिबरेट कर रहा हूं, डेलिबरेट कर रहा हूं मतलब विचार कर रहा हूं, कंसिडर कर रहा हूं, I am thinking over this thought, ठीक है। तो डेलिबरेट जब एडजेक्टिव है तो इसके सिनोनिम हो जाएंगे intentional, calculated, conscious, done on purpose, intended, planned, meant, considered, studied, knowing, wilful, wanton, purposeful, purposive, प्री प्री मेडिटेटेड, ठीक है, यहाँ पे प्री मेडिटेटेड, प्री मेडिटेटेड मतलब पहले से सोचा, मेडिटेट करना मतलब सोचना, प्री मेडिटेटेड मतलब पहले से प्लान्ड है। Thought out in advance, pre arranged, pre conceived. Conceive करना के अर्थ देखिए, कंसीव जैसे I just for example, वो कई आप कई लोग ऐसे कह सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल शुभम सर कह सकते हैं RBE RBE was conceived by me. अब कंसीव के कई अर्थ हैं। कंसीव का मतलब दिमाग में विचार का आना भी होता है, जैसे आई कंसीव्ड दिस थॉट, यानी ये थॉट मेरे दिमाग में आया था, मैंने सोचा था, एक तो ये हुआ। अब आप ऐसे भी कर सकते हैं, I am trying to, जैसे कई बार कोई माँ कह सकती है I am trying to conceive a baby. Conceive a baby मतलब she is trying to be pregnant, ठीक है। उसी प्रकार ये यूज होता है कि RBE is conceived by Shubham sir, मतलब ये थॉट, ये बच्चा उन्हीं का है, तो उस सेंस में भी प्रयोग किया जाता है। कंसीव का मतलब प्रेग्नेंट होने से भी रिलेटेड है और कंसीव का अर्थ सोचने से भी है। क्यों कनेक्शन है वो भी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। प्री डिटर्मिन्ड है, ठीक है, अफोर थॉट है, वॉलंटरी है और वॉलिशन वॉलिशनल है, ठीक है। चलिए डेलिबरेट, अब जब वर्ब होता है तो इसका सिनोनिम देखो, think about something, think over something, याद रखिए पॉन्डर, पॉन्डर मतलब होता है ponder over something, ruminate over something, chew over something, ponder, meditate on, ruminate on, mull over, chew over, brood over, ठीक है, contemplate, reflect on, muse on, consider, turn over in one's mind, give thought to, cogitate about something, brood over, dwell on, put on one's thinking cap, be in brown study, discuss, debate, weigh up. ये सारे सिनोनिम्स हैं इसके, याद रखना है हमें। डेलिबरेट मतलब सोचना भी होता है, विचार करना भी होता है, ponder over, brew, ponder over, brood over, ruminate, contemplate, reflect on, इसके अलावा mull over, chew over, brood over, ये सारे सिनोनिम्स हमें याद रखने इंपॉर्टेंट है। मेडिटेट, ये पीडीएफ आप याद, आप इसको प्रिंट आउट्स ले लीजिएगा या फिर आप डाउनलोड कर लीजिएगा, इनसे सारे सिनोनिम्स याद करिए। जितनी चीज़ें मैं करा रहा हूँ सारी चीज़ें एग्जाम में पूछी गई हैं, एक एक चीज़ एग्जाम में पूछी जा चुकी है, ठीक है। और जो भी आसपास का उसके है वो भी मैं करवाते जा रहा हूँ, सो that आगे यदि पूछा जाए तो आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। याद रखना है क्या सिनोनिम है, think about something, ponder over, consider, contemplate, reflect on, muse on, meditate, ruminate on, mull over, chew over, brood over, turn over in one's mind, give thought to, cogitate about, dwell on, put on one's thinking, be in brown study, discuss, debate, weigh up. अब कई लोग कहेंगे कि सर इतनी सारी चीजें याद नहीं रहती, बिल्कुल याद नहीं रहती दोस्त, ये बात मैं भी आपकी मानता हूं। उसके लिए सिंपल सा एक तरीका बनाओ, जैसे आप इसको देख रहे हो, जो आज आपने ये video पढ़ा है, तो जब आप सोने से, जब आप सोने जाओ उसके थोड़ी देर पहले एक बार इसकी पीडीएफ को रिवाइज कर लो, ठीक है। और कल जब सोकर उठो तो एक बार इसका पीडीएफ का रिवीजन कर लो, ठीक है। इतना रिवीजन करते जाइए आप कि आज जो कल पढ़ा था उसका रिवीजन आज करो, आज पढ़ा है उसका कल करो। वीकेंड पे आप कोई नया ना पढ़ो, जो पढ़ा है उसी का रिवीजन करो। ये सारे काम आप करते चलोगे तो भूलोगे नहीं। साथ ही साथ न्यूज़पेपर रीडिंग करते चलो। मैं बार बार कह रहा हूँ, हर video में अपने कह रहा हूँ कि न्यूज़पेपर रीड करते चलो। यदि न्यूज़पेपर रीड नहीं करोगे तो आपके आरसी, पैराजम्बल, क्लोज टेस्ट के क्वेश्चंस गलत होते रहेंगे और टीयर टू में फिफ्टी परसेंट पेपर यहीं से आ रहा है। तो ये बात आप ध्यान से समझ लो कि आपको ये अच्छे से करना है या नहीं करना है। अगर करना है तो न्यूज़पेपर पढ़ो, क्योंकि वहां पर ये vocab आपको दिखेगी तो ऑटोमेटिक रिवीजन हो जाएगा आपका, ठीक है। कैजुअल वहां पे वर्ड था, कैजुअल क्या होता था? रिलैक्स्ड और अनकंसर्न्ड, या फिर कैजुअल का दूसरा अर्थ not regular या परमानेंट भी होता है कि जो व्यक्ति रेगुलर नहीं है या जो व्यक्ति परमानेंट नहीं है। A person who does something irregularly उसे भी कैजुअल कहा जाता है, ठीक है। He has a casual attitude towards life, मतलब वेरी रिलैक्स्ड है, वेरी अनकंसर्न्ड एटीट्यूड है, तो ही इज वेरी इनडिफरेंट है, अपैथेटिक है। पैथोज से याद रखिए, पैथोज रूट वर्ड होता है पैथोज, पैथोज का मतलब होता है हमारा फील करना, ठीक है। तो इससे वर्ड हमारा बनता है अपैथेटिक, अपैथी, सिंपथी, ठीक है, एम्पैथी, इसके अलावा एंटीपैथी, ठीक है। तो एंटी मतलब अगेंस्ट, पैथी मतलब फीलिंग, तो एंटीपैथी का मतलब हो जाता है हॉस्टिलिटी, मतलब वैमनस्यता का भाव, किसी से दुश्मनी का भाव, उस सेंस में आता है एंटीपैथी। ए मतलब not, pathy मतलब feeling, who is indifferent towards things मतलब who is very casual towards things, he is very unconcerned about towards things, कोई भी संवेदना नहीं जाहिर कर रहा है, अपैथेटिक है, इनडिफरेंट है। सिम मतलब हो जाता है इन, पैथी मतलब फीलिंग, तो सिंपथी मतलब हो गया कि आप किसी की भावनाओं को समझ रहे हैं। यदि सिंपथी कब होगी? यदि किसी के साथ कुछ बुरा हुआ है तो आप उससे कह सकते हैं मेरी तुम्हारे प्रति पूरी संवेदना है, पूरी सिंपथी है, पूरी सहानुभूति है, मैं आपकी, आपके दुख को समझ रहा हूं, वो हो गया सिंपथी। और एम्पैथी में हो क्या होता है कि जरूरी नहीं है कि कुछ बुरा ही हो, लेकिन हमें किसी के भी प्रति इन जनरल भी एम्पैथेटिक रहना चाहिए, एम्पैथी से काम करना चाहिए, थोड़ी सी एम्पैथी दिखानी चाहिए, एक दूसरे की भावनाओं को समझना चाहिए। आप अपनी गर्लफ्रेंड के प्रति एम्पैथी दिखाओगे कि आप उसकी भावनाओं को समझे, अपने दोस्तों के प्रति एम्पैथी दिखाओगे कि वो आपकी भावनाओं को समझे, ठीक है। इसलिए एम्पैथी इस्तेमाल होता है, ठीक है। चलिए इसके अलावा हाँ, अनइंटरेस्टेड, अनकंसर्न्ड, ये वर्ड याद रखिए। लैकेडाइसिकल, इसका वर्ड स्पेलिंग ध्यान रखना है, एग्जाम में स्पेलिंग में ये पूछा गया है, इसको याद रखिए। लैक ए डाइसिकल, लैकेडाइसिकल, लैकेडाइसिकल मतलब हो जाता है जो इरेगुलर है वो नहीं है। ब्लेज, इसको याद रखना है। देखिए एक चीज और याद रखिए कि जहां पे भी अंग्रेजी में, जैसे किसी भी अंग्रेजी का कोई भी शब्द है तो उसमें यदि मान लीजिए ई के ऊपर ऐसे टोपी लगा दी ना उसने, तो होता क्या एक्चुअली ये शब्द दूसरी भाषा से अंग्रेजी में लिया गया है, अंग्रेजी का शब्द नहीं है। जैसे कि मान लीजिए आपने वीडियो चला रहे हो आप, तो वीडियो को आप क्या करते हो, वीडियो को आप पॉज कर देते हो, और पॉज करने के बाद आप वीडियो को क्या करते हो, रिज्यूम करते हो, करते हो ना। अब कई लोग कहते हैं कि रिज्यूम कर दिया आपने वीडियो को, कई लोग कहते हैं कि सर मैंने आपको रिज्यूम भेज दिया है, आप देख के बताइएगा, आप अगर अपॉइंट करना चाहें मुझे तो कर लीजिए। हमें क्या भेजा आपने, रिज्यूम भेजा, ठीक है, लेकिन अगर तुम हमें रिज्यूम भेजोगे तो हम तुम्हें कभी अपॉइंट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि वर्ड रिज्यूम नहीं होता है, वर्ड होता है रिज्यूमे, ठीक है। इस ई के ऊपर लगती है टोपी, इस ई के ऊपर लगती है टोपी, तो ये हो जाता है रिज्यूमे। यानी कि अंग्रेजी में यदि किसी भी शब्द के ऊपर ऐसे टोपी लग गई तो उसे हम ए बोल देंगे, ठीक है। जैसे ये ब्लास हो गया, ये ब्लेज नहीं, ये ब्लासे है, क्या है, ब्लासे, ब्लाजे है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से ये रिज्यूम नहीं होती है, हमेशा किसी को आप क्या भेजोगे, रिज्यूमे भेजोगे, ठीक है। और अंग्रेजी के कीबोर्ड में देखोगे तो तुम्हें मिल भी जाएगा ये वाला ई, ठीक है, मोबाइल में एटलीस्ट। नॉन शैलेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में पूछा गया है ये भी, नॉन शैलेंट। नॉन शैलेंट मतलब क्या होता है? जाकिर खान का अगर आप लोगों ने हक से सिंगल देखा हो तो उसमें वो वर्ड को लाया भी है। तो नॉन शैलेंट क्या कहता है कि वो उसकी गर्लफ्रेंड ने पूछा नॉन शैलेंटली कर दिया। अब वो तुरंत दौड़ के जाता है वॉशरूम में जाके डिक्शनरी खोलता है और मीनिंग देता है, कहता है अरे यार मीनिंग क्या है, बड़े आराम से। तो वो कह रहा है कि यार ऐसा शब्द जो जिसको बोलने में इतनी दिक्कत है उसका मीनिंग ये कैसे होता है। तो नॉन शैलेंट क्या हो गया, बहुत ही कैजुअल है, बहुत ही रिलैक्स्ड है, नॉन शैलेंट, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट वर्ड है। ल्यूक वार्म, ल्यूक वार्म वाटर भी कहते हैं, गुनगुना पानी, मतलब जो गुनगुना है, मतलब जिसमें जोश नहीं बचा है, उत्साह नहीं बचा है, उसमें भी आ जाता है। इनकॉन्शियंस, कॉन्शियंट भी हो जाता है, ऑफ हैंड, हिट और miss, easy going, free and easy, airy person है, ब्रीजी, ब्रीजी मतलब हवा से रिलेटेड है तो वो भी इसका सिनोनिम है। ब्लिथ भी इसका सिनोनिम हो जाता है, care free, flippant, lax, slack, irresponsible, cool as cucumber. Cool as cucumber मतलब वेरी कूल एज ककम्बर मतलब बहुत ही good. How are you, you can say I am cool as cucumber, मतलब I am very unconcerned, very relaxed, उस सेंस में भी आप इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> मैं बार बार कह रहा हूं कि सिनोनिम्स में बता रहा हूं, ये मत समझने लगना कि पता लगा कहीं कि उसने कहा कि ल्यूक वार्म वाटर ले आओ। अब कल कह रहे हो कि यार सर ने तो कैजुअल में ल्यूक वार्म पढ़ाया था, तो ल्यूक वार्म यानी कैजुअल वाटर कैसे ले आऊं, तो मीनिंग डिफरेंट होता है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना है। चलिए तो कैजुअल एडजेक्टिव और नाउन भी है तब होता है जैसे कैजुअल रिमार्क, मतलब कैजुअल रिमार्क का मतलब क्या हो गया, off hand remark, random remark, impromptu. जैसे this speech was given by me impromptu, impromptu मतलब विदाउट एनी प्रिपरेशन। और कोई अगर मेडन स्पीच दे रहा है तो क्या कहेंगे, maiden speech, it was his maiden speech या it was his maiden match, मतलब फर्स्ट स्पीच थी, उसकी पहली स्पीच थी, उस सेंस में आता है। और यदि किसी की बोलने की कला बहुत अच्छी है तो आप कह सकते हो he has a gift of gab. क्या कह सकते हो, he has a gift of gab, मतलब हो जाता है किसी के बोलने की कला बहुत अच्छी है। तो बोलने की कला यदि अच्छी है तो उसे अंग्रेजी में क्या कहोगे, मैं ज्यादा लिख नहीं रहा हूं, आप लोग लिख लेना, चलो लिख ही देता हूं, ठीक है। और किसी की बोलने की कला अच्छी है तो क्या है, उसकी ओरेटरी स्किल अच्छी है, ओरेटरी स्किल अच्छी है, ठीक है, ओरेटरी स्किल अच्छी है। और क्या हो सकता है, उसे कह सकते हैं इलोक्वेंट स्पीकर कह सकते हैं आप, क्या कह सकते हैं, eloquent speaker. He is a eloquent speaker मतलब बहुत ही अच्छा स्पीकर है, बहुत ही बेहतर बोलता है वो, ठीक है। ओरेटरी मतलब अच्छा बोलने की कला, ठीक है। इम्प्रॉम्प्टू मतलब मैं जब भी बोलता हूं इम्प्रॉम्प्टू बोलता हूं मतलब विदाउट एनी प्रिपरेशन, ठीक है। स्पॉन्टेनियस, अनप्रीमेडिटेटेड, मेडिटेटेड, मेडिटेटेड मतलब सोचा हुआ, अनप्रीमेडिटेटेड मतलब नहीं सोचा, अनथिंकिंग, अनस्टडीड, अनकंसीडर्ड, इसके अलावा पार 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 एंथेटिकल, ठीक है, पासिंग, थ्रो अवे और ट्रिविया। ट्रिविया क्या होता है, ट्रिविया होता है जैसे मूवीज में आता है ना लिख के कि इट्स अ ट्रिविया, मतलब किसी से रिलेटेड छोटा सा फैक्ट। तो कैजुअल रिमार्क के सेंस में ये भी इसके सिनोनिम हो सकते हैं। यहाँ पर यदि कैजुअल से हमें वर्ड हो तो हम इस तरीके के सिनोनिम हो जाएंगे हमारे, ठीक है। तो कैजुअल के अलग अलग तरीके से सिनोनिम भी हम पढ़ लिए हैं यहाँ पे, ठीक। इसके अलावा जैसे अगर हम इसको इस तरीके से यूज करें, he threw a casual glance over his shoulder, casual glance अगर उसने करी है तो क्या हो जाएगा, फिर सिनोनिम हो सकते हैं cursory glance, perfunctory glance, superficial glance, passing glance, fleeting glance, summary, इसके अलावा desultory, careless, hasty, hurried, rushed और ब्रीफ या फिर क्विक, ये भी इसके सिनोनिम हो सकते हैं। तो आप ये समझिए कि अगर अलग-अलग तरीके का स्टेटमेंट होगा तो अलग-अलग तरीके के सिनोनिम हो जाएंगे। जैसे he has a casual attitude towards life, तो ये इसके मीनिंग हो रहा है। कैजुअल रिमार्क, तो ये इसके सिनोनिम हो रहे हैं। और कैजुअल ग्लांस, तो यहाँ पर बहुत ही हल्की सी ग्लांस, मतलब कर्सरी ग्लांस भी इसका हो जाता है। बर्ड्स आई व्यू, ठीक है, बर्ड्स आई व्यू क्या होता है? बर्ड्स आई व्यू मतलब कर्सरी ग्लांस, हल्की सी झलक लेना। ये बर्ड्स आई व्यू का दूसरा अर्थ ये भी होता है, जैसे मान लो ये रिमोट है, ठीक है, और ये चिड़िया अगर इसको ऊपर से देखेगी तो इसका पूरा व्यू ले लेगी ना, तो उसे भी कहते हैं बर्ड्स आई व्यू, मतलब जैसे ड्रोन शॉट होता है, that's also bird's eye view, ठीक है। या फिर आप जैसे यहाँ पर देखो, a casual meeting with two students change his life, तो यहाँ पर कैजुअल का अर्थ क्या है कि बहुत ही एक्सीडेंटल मीटिंग थी, रैंडम मीटिंग थी, अनइंटेंशनल मीटिंग थी, अनप्लान्ड मीटिंग थी, ये भी इसके सिनोनिम हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है visiting a book fair always fills my heart with a great satisfaction, कि एक बुक फेयर को विजिट करने से मेरा जो दिल है वो हमेशा बहुत ही सेटिस्फैक्शन से भर जाता है। तो किससे भर जाता है? ब्लिस से भर जाता है, प्राइड से भर जाता है, रिफ्रेशमेंट से भर जाता है, कंटेंटमेंट से भर जाता है। ब्लिस मतलब आशीर्वाद या अच्छे सेंस में आता है कि it's a bliss for me, it's मतलब अच्छा चीज है मेरे लिए। प्राइड आता है घमंड से रिलेटेड, गर्व से के सेंस में आता है। रिफ्रेशमेंट आपको मिलता है, आप जाते हो कहीं पे तो आपको रिफ्रेशमेंट मिलता है, खाने पीने का आइटम मिलता है, दैट्स आल्सो रिफ्रेशमेंट, ठीक है। कंटेंटमेंट मतलब आप कंटेंटेड हो, आप संतुष्ट हो गए, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? कंटेंटमेंट, ठीक है, सिंपल है, याद रखेंगे, ठीक। आगे बढ़ते हैं, रिमोर्स। रिमोर्स का मतलब क्या हो जाता है? रिमोर्स मतलब हो जाता है आपका, ऑप्शन दिए हमारे लिबरेट, रिपेंटेंस, एफिनिटी और स्लो। अब एफिनिटी अगर आपको याद रखना हो तो अगर साइंस से हो आप तो आपने पढ़ा होगा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता था? शायद इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो एनर्जी चाहिए, मतलब एफिनिटी मतलब क्लोजनेस किसी से, ठीक है, कनेक्शन। रिमोर्स होता है आपका पछतावा और सिनोनिम हो जाएगा रिपेंटेंस, ठीक है। रिपेंटेंस मतलब पछतावे से रिलेटेड है। लिबरेट करना मतलब हो जाता है आजाद कर देना किसी को, और लिबरेशन क्या होता है? आजादी, ठीक है। एफिनिटी, कनेक्शन, स्लो आपको पता है। रिमोर्स आप सिंपली याद रखोगे, बड़ा पछताओगे, ठीक है, पछताओगे रिमोर्स, ठीक है। सो you can, आप इस गाने को ऐसे याद रख सकते हो कि मेरी गली ऐसे जाओगे तो बड़ा रिमोर्स करोगे या बड़ा रिपेंट करोगे, ठीक है। तो डीप रिग्रेट और guilt for wrong commitment, wrong committed, इसे याद रख सकते हो, ठीक है। सिनोनिम आप ध्यान रखेंगे, contrition, deep regret, repentance, penitence, guilt, feeling of guilt, bad guilty conscience, compunction, remorse, ठीक है। इस remorsefulness, reusefulness, contriteness, sorrow, shame, self reproach, self accusation, self condemning, pangs of conscience. ध्यान रखिएगा ये सारे वर्ड्स इसके सिनोनिम्स हैं, pangs of conscience, remorse, repent, contrite, contrition, penitence, repentance, ये सारे इसके सिनोनिम हो जाते हैं। इंपॉर्टेंट वर्ड है, जितने भी अगर आप लोगों ने अभी तक हमने सिनोनिम्स देखे हैं तो ये सारे के सारे आपके cgl 2022 में पूछे गए हैं, और यदि इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है अभी तक जो प्रीवियस ईयर से संबंधित ना हो, सभी के सभी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, कोई भी ऐसा नहीं पूछा है जो बहुत ही आउट ऑफ द बॉक्स हो और बिल्कुल ही नया हो, ऐसा कुछ भी अभी तक नहीं मिला है।
आगे पूछते कह रहा है the perils of smoking tobacco can never be ignored. The perils of smoking tobacco can never be ignored. Option है डिलाइट्स, हैजार्ड्स, ह्यूमिलिएशंस और बेनिफिट्स। देखो, ह्यूमिल एक वर्ड होता है ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी का मतलब क्या होता है? His humility is always appreciated, मतलब विनम्रता। ह्यूमिलिटी, ह्यूमिलिटी होती है विनम्रता, ठीक है, ह्यूमिलिटी होती है विनम्रता। डिलाइट्स मतलब खुशी, हैजार्ड्स मतलब किसी के नुकसान, ह्यूमिलिएशन, ह्यूमिलिटी होता है विनम्रता और ह्यूमिलिएट करना होता है किसी की बेइज्जती करना, और बेनिफिट्स मतलब फायदे। तो टोबैको स्मोक करने के फायदे तो है नहीं, तो बेनिफिट्स हो नहीं सकता, बेइज्जती की कोई बात नहीं है, डिलाइट खुशी होना ही नहीं है, आंसर हो जाएंगे हैजार्ड्स। वो यही कह रहा है कि हैजार्ड्स ऑफ स्मोकिंग जो है वो कभी भी इग्नोर नहीं किए जा सकते, ठीक है। तो पेरिल्स आप ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट वर्ड है। सीरियस एंड इमीडिएट डेंजर को हम कहते हैं पेरिल्स, ठीक है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको सिंपल याद रख लो, पार इल, ठीक है, पेरिल्स पार इल, इल मतलब बीमारी, तो पार इल मतलब रिस्क है, डेंजरस है। सिनोनिम हो जाएंगे dangerous, jeopardy, risk, riskiness, hazard, insecurity, uncertainty, menace, threat, perilousness, perilousness और पिटफॉल और प्रॉब्लम, ये सारे इसके सिनोनिम हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा पेरिल्स के दूसरे अर्थ सीरियस एंड इमीडिएट डेंजर भी है, ठीक। आप देखो इसके इडियम देखते हैं इससे रिलेटेड क्या है, at one's perils, at one's perils ये इडियम है, इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, एट वंस ओन रिस्क, जैसे कि neglect our advice at your own peril, मतलब अपनी रिस्क पर हमारे एडवाइस को नेग्लेक्ट करो। In peril of, in peril of भी इडियम है, या फिर एट पेरिल ऑफ ये भी इडियम है। तो इसका मतलब हो जाता है वेरी लाइकली टू इनकर और सफर फ्रॉम, मतलब इट्स वेरी लाइकली कि आपको नुकसान हो ही जाएगा। तो the movement is in peril of dying, मतलब मरने के डर में है, मतलब मरने का खतरा है इस मूवमेंट में। या at risk of losing injuring हो जाता है। Anyone linked with the cause would be in peril of their life, मतलब जो भी इस कॉज से जुड़ा है उसके जीवन का खतरा रहेगा। तो in peril of, at the peril of या फिर एट वंस पेरिल का मतलब हो जाता है जो बहुत ही at own own risk, risk से ही संबंधित इसका इडियमेटिक अर्थ भी आता है, ठीक है। अब कुछ वर्ड हैं जो आपस में रिलेटेड हैं, इनको हम पढ़ लेते हैं। वाई क्लोज टेस्ट में ये हमारे काम आ सकते हैं। डेंजर, पेरिल, हजार्ड और रिस्क में अंतर क्या है? डेंजर हो जाता है, डेंजर क्या है, किसी भी खतरे के लिए बहुत ही जनरल वर्ड है, ठीक है। जैसे they were in great danger, normal word है मतलब। और इसके अलावा ये किसी को हार्म या इंजरी के सेंस में भी आ जा सकता है। He is a danger to himself and others, मतलब दूसरों के लिए खतरा है, तो उस प्रकार से आ जाता है। द डेंजर्स ऑफ स्मोकिंग मतलब खतरे हैं, तो उस सेंस में आ जाता है। Danger can have a connotation of excitement as well, जैसे the prince has always enjoyed flirting with danger, ठीक है, मतलब खतरे को आप कई बार एडवेंचर से संबंधित भी कर देते हो, तो उस सेंस में यहाँ पे बात हो रही थी।
अब डेंजर और पेरिल में क्या अंतर है कि डेंजर इज मोर फॉर्मल है और थोड़ा सा लिटरेरी वर्ड है, मतलब साहित्यिक वर्ड है। जैसे ये जो क्वेश्चन था कि यहाँ कह रहा है ना the perils of smoking to can tobacco, तो ये क्या है, लिटरेरी सेंटेंस है। अपने शब्द को, सेंटेंस को थोड़ा सा ऑर्नेट करना चाहते हो, सजाना चाहते हो, तो डेंजर की जगह आप पेरिल का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्या थोड़ा सा फॉर्मल है और लिटरेरी शब्द है। So the self government of this country is in peril, मतलब इज इन डेंजर, एक ही बात हो रही है, ठीक है। इसके अलावा it's normally used in plural when referring to a quantity of something. तो खतरों को रेफर करने के लिए ज्यादातर इसे प्लूरल में यूज करते हैं, the perils of drinking and driving, ठीक है। And it can also refer to a possibility of a harm that person may knowingly undergo, मतलब आप कुछ ऐसा कर रहे हो जिससे आपको पता है कि वो नुकसान हो सकता है, तो उस सेंस के में रेफर करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे we can ignore these warning at our peril, तो ये उस इडियमेटिक सेंस में आ गया कि तुम अपने अपने रिस्क पे काम करो, तो एट योर ओन पेरिल के सेंस में कह सकते हैं। हैजार्ड का अर्थ क्या है? Hazard is principally used, principally used to describe an actual source of danger, ठीक है। तो किसी एक्चुअल सोर्स ऑफ डेंजर को एक्सप्रेस करने के लिए हैजार्ड का यूज होता है। जैसे lead pipes are a serious hazard to health, तो इसमें आप ये देखो कि सोर्स को भी आपने बताया है, सोर्स को बताने के लिए जनरली हैजार्ड आता है। जैसे lead pipes are a serious hazard to health as well as the danger inherent in something named, जैसे डेंजर में कुछ चीजें जैसे cuts and grazes are a hazard of life, it is used in the plural when referring to the dangerous quantity of something, ठीक है। जैसे increased official recognition of the hazards of asbestos, तो सोर्स की जब बात आती है तो हम ज्यादातर हैजार्ड की बात करते हैं। और रिस्क क्या है? रिस्क तब आता है जब कुछ प्रेडिक्टेबल सेंस में हो कि यार आ, क्या ना, रिस्क है तो इश्क है, तो प्रेडिक्शन है कि हो सकता है फायदा हो, हो सकता है नुकसान हो। तो जब प्रेडिक्शन वाली बात होती है, जैसे आ, आप अगर टोबैको मान लीजिए आप अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हो, तो वो उसमें रिस्क नहीं है लीवर खोने का, डेंजर है, वो होना ही होना है, ठीक है। या आप स्मोकिंग कर रहे हो तो कॉज जो cancer, it it will cause cancer, this is a danger of cancer, this are risk of risk हो गया पॉसिबिलिटी की। If you are driving above 180, अगर आप कार को अगर 80 के ऊपर चला रहे हो तो रिस्क है, पॉसिबिलिटी है, उस सेंस में आता है। तो जब प्रेडिक्टेबल या पॉसिबिलिटी की बात आती है तब इस सेंस में आता है। और action object that increases the likelihood of harm, ऐसे ओजोन डिप्लेशन में increase the risk of skin cancer, तो ओजोन डिप्लेशन हो रहा है उससे स्किन कैंसर का रिस्क बढ़ जाएगा, कि चांसेस बढ़ जाएंगे। Going on holiday without insurance is always a risk, बिना हॉलीडे के, बिना इंश्योरेंस के हॉलीडे पे जा रहे हो तो हमेशा रिस्क है, पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, ठीक है। A risk may often be a danger that someone chooses to incur because it's outweighed by some other consideration. तो रिस्क कई बार उस सेंस में भी ऐसे ना, रिस्क है तो रिस्क है, तो रिस्क वो वाला उस सेंस में भी आता है कि ऐसा डेंजर जहां पे आप जानबूझ के जा रहे हो क्योंकि आपको जो दूसरा पहलू है वो आपने वे करा है और वो पलड़ा पलड़ा भारी लग रहा है। तो रिस्क है तो इश्क है, मतलब अगर आप कोई शेयर खरीद रहे हो, हर्षद मेहता के 1992 जो वेब सीरीज है उससे ही ये लाइन है, तो कोई शेयर खरीद रहे हो तो रिस्क है आपको पैसा खोने का, बट चांसेस हैं कि पैसा बन भी जाए, तो पॉसिबिलिटी है कि आपने दूसरी जो पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा आउटवे कर रही है, तब रिस्क आएगा। So increased official recognition of the hazards of, sorry ये ऑप्शन गलत है, यहाँ पे सेंटेंस गलत है, बट ये इस प्रकार के सेंसेस में आता है, जैसे there is a risk of losing our money if we invest in that particular stock. ठीक है, ये सारी चीजें आपको डिटेल में तब समझ आएंगी जब आप रीडिंग करोगे, and that is why I am again again saying कि न्यूज़पेपर रीड करो तो इस तरीके के डिफरेंसेस आपको बेटर समझ आएंगे। मैंने यहाँ पे बता दिए, बट सिर्फ उससे समझ नहीं आएगा जब तक आप रीड नहीं करोगे। जैसे ये you are taking a risk by meeting me, मतलब आप रिस्क ले रहे हो मुझसे मीट मिलके क्योंकि तुम्हें फायदा ज्यादा लग रहा था इसलिए तुमने रिस्क लिया। चलो कह रहा है there is a huge generation dash void between Arun and his grandparents. तो जनरेशन वाइड है, अब अगर हम वाइड हटा भी दे तो क्या वर्ड आएगा, जनरेशन गैप है, ऑप्शन में भी दिया है जनरेशन गैप है, खत्म हो गई बात। ट्रेडिशंस आपकी मान्यताएं, आपकी परंपराएं होती है, मेमोरी याद से रिलेटेड है, एक्सपीरियंस नहीं होगा, आंसर हो जाएगा गैप है। ठीक है, अब वाइड आप ध्यान रखो, जैसे इसके पर्स में क्या है, वाइड है, गैप है, खाई के सेंस में आता है। वाइड मतलब होता है कोई खाली स्थान, तो वाइड है आपका एडजेक्टिव भी है और वर्ब भी है और नाउन भी है। थोड़ा सा इसके मीनिंग को समझेंगे। ठीक है, मीनिंग हो जाता है जब ये नाउन होता है तो इसका मतलब हो जाता है the contract was void. What was the contract? Contract was void, not valid और लीगली बाइंडिंग। तो किसी चीज को आप इल मतलब not valid करार देते हो तो आता है वॉइड। जैसे the contract has been null and void, मतलब उसे कैंसिल कर दिया गया है। यदि स्पीच या एक्शन के सेंस में आएगा तो इसका मतलब हो जाता है इनइफेक्चुअल हो गई है, ये यूजलेस हो गई है। जैसे all the stratagems you have worked out are rendered void, यानी कि जितने भी लोगों के साथ काम किया था वो सारे खराब, मतलब उन्हें वाइड घोषित कर दिया गया, इनइफेक्टिव कर दिया गया है। इसका दूसरा अर्थ कंप्लीटली एम्प्टी भी होता है, बिल्कुल खाली। जैसे यहाँ पे wide spaces surround the tanks, मतलब खाली स्थान, जैसे कि there is a huge void in his purse wallet, तो खाली स्थान के सेंस में भी आता है। वॉइड ऑफ का अर्थ फ्री फ्रॉम या लैकिंग भी आता है। ठीक है, जैसे what we were, uh, what were once the masterpieces of literature are now void of meaning, मतलब जो पहले कभी मास्टरपीसेस ऑफ लिटरेचर हुआ करते थे, आज की तारीख में उनका कोई अर्थ तक नहीं है, मीनिंग तक नहीं है, फ्री ऑफ मीनिंग है। तो वाइड के तीर तीन अर्थ समझे, खाली स्थान खाली, इसके अलावा वाइड मतलब इनइफेक्टिव होना और वाइड मतलब फ्री ऑप्शंस में भी आता है। सिनोनिम क्या हो जाएंगे, इसका सिनोनिम गैप या एम्प्टी स्पेस, स्पेस ब्लैंक, ये तो रहेगा ही रहेगा, space blank, vacuum, lacuna, hole, cavity, दांतों में कैविटी हो जाती है, खाली खाली हो जाता है, खोखला हो जाता है, तो उस सेंस में। चैज्म हो जाता है, खाई खाई के सेंस में आता है चैज्म।
एबिस, ठीक है, ये ध्यान रखना है। एबिस मतलब भी खाई होता है, मतलब खाड़ी, गल्फ, पिट, हैटस, ठीक है। हैटस मतलब होता है दो इवेंट्स के बीच में खाली समय। Emptiness, nothingness, blankness, vacancy, vacuity, oblivion या नलिटी, ठीक। इसके अलावा दूसरा जब नल एंड वाइड हो रहा है उस सेंस में इनइफेक्टिव हो रहा है, किसी कॉन्ट्रैक्ट को इनइफेक्ट, किसी कानून को, किसी नियम को नल एंड वाइड घोषित किया जा रहा है, मतलब इनइफेक्टिव बनाया जा रहा है, तब इसका अर्थ इनवैलिडेट, रेंडर करना, इनवैलिड करना, एनल करना, नलिफाई कर देना, निगेट करना, डिसअलाउ, क्वैश, किसी भी कानून को खत्म करने के लिए क्वैश टर्म अक्सर इस्तेमाल होता है, कैंसिल कर देना, काउंटरमैंड कर देना, ध्यान रखिए काउंटरमैंड मतलब भी किसी कानून को खत्म करना है, रिपील करना, रिवोक करना, किसी कानून को रिवोक, खत्म करना, रिवोक करना होता है, और किसी को उकसाना, प्रोवोक करना होता है। ऐश्वर्या राय की एक हॉलीवुड मूवी भी है प्रोवोक्ड, प्रोवोक करना मतलब उकसाना होता है। रिसाइंड, रिट्रैक्ट मतलब किसी चीज को कैंसिल करना, किसी retract your statement, he retracted his statement मतलब अपने शब्दों को वापस लेना, च्यू योर वर्ड्स मतलब अपने शब्दों को वापस ले लेना। विड्रॉ, रिवर्स, एब्रोगेट मतलब कैंसिल कर देना किसी चीज को, अंडू, आप कोई काम करते हो उसको अंडू कर देते हो कंप्यूटर में तो काम वैसे ही पुराना वैसा हो जाता है। अबॉलिश करना मतलब किसी चीज पे प्रतिबंध लगाना, ऑब्लिटरेट करना, वीड आउट करना, इरेडिकेट करना, इनका मतलब होता है समूल नाश कर देना, किसी चीज को बिल्कुल खत्म कर देना। टर्मिनेट करना, किसी की सर्विसेज को टर्मिनेट कर दिया मतलब खत्म कर दिया। रेपुडिएट कर देना, रेपुडिएट का अर्थ क्रिटिसाइज करना भी होता है, डांटना भी होता है और कैंसिल करना भी होता है, ठीक है। एम्प्टी के अर्थ में इवैक्यूएट करना, खाली करना, एम्प्टी करना, एम्प्टी, एम्प्टी आउट, ड्रेन करना, क्लियर, अनलोड, अनबर्डन या पर्ज भी इसके सिनोनिम हैं, ठीक है। सारे वर्ड्स हमने पढ़े, इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं सभी जितने लिखे हैं, सबकी मीनिंग आपको मैंने बता दिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन में पूछ रहा है कि इस सेंटेंस में से आपको स्टैग्नेंट का अर्थ बताना है कि स्टैग्नेंट का सिनोनिम इन, इन सारे सेंटेंस, पूरे सेंटेंस में से कौन सा बन जाएगा। एक्सीडेंट, मोशनलेस, फेटल या अनस्टेबल, इसमें से आपका कौन सा सिनोनिम बन जाएगा स्टैग्नेंट का। तो एक तरीका तो इसका यह है कि हम सेंटेंस पढ़ें ही ना, डायरेक्ट ऑप्शन देखें, स्टैग्नेंट का आंसर बताएँ, मार्क करें और आगे बढ़ें। यदि आपको पता है तो यही तरीका सही भी है, क्योंकि इसमें आपको ज्यादा समय आपका वेस्ट नहीं होता है। तो स्टैग्नेंट मतलब होता है रुका हुआ। शुरू में हमने स्टैग्नेशन पढ़ा था जहां पे मोशन नहीं हो रहा था, तो आंसर हो जाएगा मोशनलेस। सेंटेंस भी देख लेते हैं। रीता वाज मोशनलेस मतलब स्टैग्नेंट थी, after knowing that her brother and had become mentally unstable after seeing the fatal accident on Tuesday night. तो ये पता है आपको फेटल मतलब क्या होता है। फेटल इंपॉर्टेंट है, सिनोनिम इसके एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। फेटल होता है घातक, सनी देओल की पिक्चर थी ना घातक, मतलब जो डेडली है, लीथल है, मॉर्टल है, कॉजिंग डेथ है, डेथ डीलिंग है, किलिंग है, फाइनल है, टर्मिनल है, इनक्योरेबल है, अनट्रीटेबल है, इन इनऑपरेबल है जिसको काम नहीं किया जा सकता, मैलिग्नेंट है, ट्रेजिक है, डेथली है, ट्रेजिक इवेंट हो गया, बुरा इवेंट, डेथली है, डिजास्ट्रस हो रहा है, डिवास्टेटिंग है मतलब खराब, र्यूनस, कैटेस्ट्रॉफिक मतलब कैलेमिटी आ जाए, कैलेमिटस है, ठीक है, मतलब आपदा ही आ गई एकदम, कैटाक्लिज्म, कैटाक्लिज्मिक है, आपदा आने के सेंस में, डिस्ट्रक्टिव है, ग्रीवियस है, डायर, क्रिपलिंग, क्रिपलिंग मतलब भी बहुत खराब के सेंस में, क्रिपलिंग थॉट, क्रशिंग मतलब किसी को क्रश कर देना, एकदम कुचल देना, इंजरियस है, हार्मफुल है, कॉस्टली है, ये सारे सिनोनिम। अब देखो फेटल का सिनोनिम कॉस्टली भी हो सकता है, ये देख रहे हो आप, ये डिक्शनरी से लिखे गए हैं तो ये इन पे डाउट मत करना। फेटल का सिनोनिम कॉस्टली भी हो सकता है, क्यों हो सकता है? क्योंकि कुछ बहुत महंगा हो गया तो वो घातक भी हो सकता है हमारे लिए, ठीक है। अगला वर्ड है ऑब्लिगेटरी। तो ऑब्लिगेटरी कैसे याद रखना है? ऑब्लिगेशन से। ऑब्लिगेशन मतलब जो काम आपको करना ही पड़े। अननेसेसरी, ऑप्शनल, चूजन या कंपलसरी। तो ऑप्शनल है तो फिर ऑब्लिगेटरी कैसे है? आंसर क्या हो जाएगा? कंपलसरी होना, ठीक। इनको समझते हैं, जैसे है ना कि क्या कर रहे हो, कह रहे it's my obligation to leave you, क्यों? क्योंकि मेरे एक्स का यूपीएससी क्लियर हो गया है, ठीक है, तो ये इसका ऑब्लिगेशन हो गया, मतलब इसको करना ही पड़ेगा। तो ऑब्लिगेटरी मतलब कंपलसरी, ठीक। ऑब्लिगेटरी को ध्यान रखना है ऑब्लिगेशन से। Required by a legal, moral और अदर रूल, तो चाहे वो लीगल रूल हो या मॉरल रूल हो या किसी भी प्रकार के नियम के द्वारा जो करना ही पड़े, कंपलसरी हो, जबरदस्ती करना पड़े। जैसे use of seat belts in cars is now obligatory, you do not have any choice, you will have to fasten your seat belts. Compulsory, mandatory, prescribed. पढ़ा था प्रेस्क्राइब्ड के पिछले वाले वीडियो में, उसमें क्या था? प्रेस्क्राइब मतलब किसी को दवा दी है तो प्रेस्क्राइब। रिक्वायर्ड, डिमांडेड, स्टैट्यूटरी, इसके अलावा enforced, binding, incumbent, requisite, necessary, imperative, unavoidable, inescapable, essential, customary, traditional, unusual, accustomed है, रूटीन है, फैमिलियर है, रेगुलर है, हैबिचुअल है। एंटोनिम इसके हो जाएंगे वॉलंटरी और ऑप्शनल, मर्जी से करो या ना करो, ठीक है। चलिए, इंपॉर्टेंट था ये, आगे बढ़ते हैं question number 20। Rahul was sharing some of his childhood stories and they were hysterical. Important word है। राहुल अपनी बचपन की कुछ कहानियां सुना रहा था और दे वर हिस्टेरिकल। कैसी थी? फनी थी, हो क्या हो सकती है फनी हो। डेंजरस थी, बचपन की कहानियां डेंजरस ना नहीं, अच्छा नहीं लगता। इमोशनल थी, हो सकता है बट इमोशनल नहीं। स्केरी मतलब डरावनी। तो आंसर यहाँ क्या हो जाएगा हमारा? आंसर हो जाएगा फनी, क्योंकि बचपन की कहानियां इमोशनली होंगी, बाकी सारे कुछ ज्यादा ही निगेटिव वर्ड थे। ये पॉजिटिव निगेटिव से काफी आंसर सॉल्व हो जाएंगे। सेंटेंस की जो टोन है वो काफी पॉजिटिव है।
और ये काफी निगेटिव वर्ड्स हैं, तो आंसर हमारा फनी हो जाएगा। ठीक, अब हिस्टेरिकल का एग्जैक्ट मीनिंग फनी नहीं होता है। क्यों? एग्जैक्ट हिस्टेरिकल का मीनिंग क्या होता है समझो, हिस्टीरिया से बना है ये शब्द। हिस्टीरिया क्या है? नाउन, और हिस्टेरिकल क्या है? एडजेक्टिव। हिस्टीरिया मतलब होता है एग्जैजरेटेड या अनकंट्रोलेबल इमोशन और एक्साइटमेंट। एग्जैजरेटेड हमने कहाँ पढ़ा था? मैग्नीफाई में, मतलब बढ़ा चढ़ा के बताना। तो हिस्टेरिया मतलब हो जाता है कि किसी इमोशन का या एक्साइटमेंट का बहुत ही बढ़ा चढ़ा रूप, that is hysteria. और हिस्टेरिकल जब एडजेक्टिव हो गया तो मतलब हो गया अफेक्टेड बाय और deriving from wildly uncontrolled emotion. तो हिस्टीरिया जब नाउन था मतलब आपका जो इमोशन है वो अनकंट्रोलेबल हो गया, ओवर एक्साइटेड हो गए। हिस्टेरिकल क्या हो गया? जो ऐसी चीज जो उससे अफेक्ट हो रही है वो हिस्टेरिकल हो गई। Janet became hysterical and began screaming, मतलब बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो गई और वो चिल्लाने लगी। ठीक है, अब सिनोनिम इसके क्या हो जाएंगे? ओवररॉट, इमोशनल है, बहुत अधिक इमोशनल हो गया, अनकंट्रोल्ड हो गया, अनकंट्रोलेबल हो गया, आउट ऑफ कंट्रोल हुआ, अन-, अनरिस्ट्रेन्ड हो गया, अनरिस्ट्रेनेबल हो गया, फ्रेंजीड हुआ, इन अ फ्रेंजी हुआ, frantic, wild, feverish, beside oneself, driven to distraction, in a panic, बहुत ज्यादा इमोशन हो जाएगा तो पैनिक भी आ जाएगा, इन अ पैनिक है। अब देखो ये एजिटेटेड, हिस्टेरिकल मतलब अनकंट्रोल्ड इमोशन से हो रहा है, बहुत ज्यादा, मतलब जैसे ये ना कि they were hysterical, they were very exciting, they were very funny, they were very good, जो बहुत ही ड्रामेटिक तरीके से चीजों को बताए, that is also hysteria या हिस्टेरिकल। ये जो बहुत सीन क्रिएट कर दे कहीं, तो उस सेंस में भी आता है हिस्टीरिया। ठीक, एजिटेशन से बनता है एजिटेटेड, एजिटेटेड, एजिटेट करना, एजिटेट मतलब विरोध करना, एजिटेशन विरोध प्रदर्शन हो जाता है, एजिटेशन मतलब विरोध प्रदर्शन, ठीक है। और एजिटेटेड है मतलब काफी ज्यादा, अ, विरोध कर रहा है, एक, अ, बहुत ज्यादा उत्साहित हो गया, उस सेंस में भी आएगा। न्यूरोटिक हो गया, पागल ही हो गया, मैड हो गया, क्रेज्ड, बर्सर्क मतलब एकदम पागल हो रखा है, मेनियाक हो रखा है, मेनियाकल हो रखा है, मेनियक, मैनिक हो गया, डेली-, डेलीरियस हो गया, अनहिंज्ड। हिंज मतलब क्या होता है? जो दीवार दरवाजे में कब्जा लगा होता है उसे हिंज कहते हैं। अनहिंज्ड मतलब दरवाजा कब्जे से निकल गया, मतलब पगला ही गए हो तुम, कहते हैं इतना ज्यादा एक्साइटेड हो गए तो अनहिंज्ड हो गया, डिरेंज्ड हो गया, out of one's mind, out of one's wits, wits मतलब दिमाग होता है, आउट ऑफ वंस विट्स मतलब दिमाग चला गया, रेविंग, ठीक है, एक तो ये हो गया। अब इसके दूसरे सिनोनिम क्या होंगे? हिलेरियस, जो फनी वाले हैं, अप्रो-, अप-, uproarious, very funny, very amusing, comical, comic, farcical, ठीक है, hysterically funny, side splitting, rib tickling, killing, killingly funny, screamingly funny, a scream, a hoot, a laugh, barrel of laughs या लाफ ऑफ मिनट, ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसके दो अर्थ हैं, एक तो अर्थ बहुत ज्यादा एक्साइटेड होने से भी है और दूसरा अर्थ बहुत खुश होने से भी है या बहुत फनी होने से भी है। तो दोनों ही इसके अर्थ मैंने आपको बता दिए और दोनों तरीके के सिनोनिम आपको बता दिए।
ठीक है, तो अगला जो क्वेश्चन है हमारा, इसमें इनंडेटेड का सिनोनिम पूछ रहा है। इनका डिस्कशन हम अगले video में करेंगे, इस video के लिए इतना ही। ठीक है, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जरूर हमारे कम है, बट हम जो कंटेंट देख रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा वर्ड्स आपको मैं एक, एक घंटे में कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ और बहुत ही डिटेल्ड कवरेज करने की कोशिश है हमारी, सो that आपके एग्जाम में अगर इन वर्ड्स के आसपास भी कुछ आए तो आप उसे कर पाएँ और सारे शब्दों का सिनोनिम आप देख पा रहे हैं कि कैसे क्या आंसर हमें मार्क करना है। ठीक है, अपना जो फीडबैक है वो अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। कमेंट्स में आप अपना फीडबैक जरूर से जरूर मुझे बताइए कि आप क्या चाहते हैं, क्या चेंजेस करना चाहते हैं, जो भी चीज़ें आप कहना चाहते हैं आप कमेंट्स में बता सकते हैं। इसके अलावा आप, अगर आप, पे, आप ये ऐप पर देख रहे हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं at the rate A M A N T R I V E D I I, ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है। आप वहाँ पे मैसेज कर सकते हो और मुझे बता सकते हो कि क्या भी कोई कुछ और चीज़ें आप अगर इसमें चाहते हैं तो। ठीक है, एक बार एक क्विक रिवीजन कर लेते हैं and then we will wind this, wind up this session. ठीक है, क्विक रिवीजन करते हैं जितने भी वर्ड्स हमने पढ़े उनका। हाँ, तो हमने ट्रांजिएंट पढ़ा था, ट्रांजिएंट मतलब क्षणिक था। इसके बाद हमने बात करी थी मॉरल की, मॉरल मतलब नैतिक, इसका आंसर हो रहा था हमारा एथिकल। ठीक है, मॉरल के सिनोनिम्स हमने पढ़े थे, राइटियस, अपस्टैंडिंग, प्रिंसिपल, जो बहुत ही एथिकल पर्सन है। इसके बाद हमने मॉडर्न पढ़ा था, फ्लैशी के हमने सिनोनिम पढ़े थे यहाँ पर। फ्लैशी मतलब ostentatious, gaudy, bold, lurid, vulgar, brash, tardy, obtrusive, showy, flamboyant, ये सारे सिनोनिम हमने पढ़े थे। एग्जॉल्टेशन के मीनिंग हमने पढ़े थे, एग्जॉल्टेशन मतलब बहुत खुश होना था, एक्सट्रीम हैप्पीनेस या फिर एक्सटॉल्टेशन मतलब किसी को प्रमोट करने से भी था। ठीक है, elation, exuberance, joyfulness, rapture, happiness, extolment, acclamation, praising, ये सारे इसके सिनोनिम हमने पढ़े। इलनेस मतलब बीमारी हो गया, यहाँ पर सिकनेस हो गया। इसके अलावा नेक्सस, लिंक हमने पढ़ लिया। ठीक है, इसके बाद हमने पढ़ा म्यूटेट करना मतलब चेंज हो जाने से रिलेटेड हो जाता है। मैग्नीफाई करना मतलब किसी चीज को साइज बढ़ाने से रिलेटेड है, ये सारे सिनोनिम्स हमने यहाँ पे पढ़े। इसके अलावा हमने मैग्नानिमस पढ़ा, मतलब बहुत ही ज्यादा दिलदार पर्सन, बहुत बड़े हृदय वाला व्यक्ति। डेलिबरेट के दो अर्थ हमने पढ़े थे, जानबूझकर किया गया या फिर टू थिंक ओवर समथिंग, बहुत ही डीपली सोचना, brood over, chew over, mull over, आपका कॉन्टेम्पलेट, कंसीडर, म्यूज ऑन, ये सारे सिनोनिम हमने पढ़े थे। कैजुअल बहुत ही रिलैक्स्ड पर्सन है, इरेगुलर पर्सन है, इस सेंस में हमने इसके सारे सिनोनिम पढ़े हैं। कैजुअल रिमार्क है, बहुत ही रैंडम रिमार्क हो गया। कैजुअल ग्लांस मतलब कर्सरी ग्लांस हो गया। कैजुअल मीटिंग मतलब एक्सीडेंटल मीटिंग हो गया। सेटिस्फैक्शन का कंटेंटमेंट हमने पढ़ा था। रिमोर्स मतलब आपका पछतावा, remorse, repent, repentance, penitence, guilt, feeling of guilt, ये सारे सिनोनिम हमने पढ़े। पेरिल्स मतलब हजार्डस हो जाता है। इसके अलावा हमने पेरिल्स, हजार्ड, डेंजर और रिस्क में डिफरेंस समझा। इसके बाद हमने पढ़ा यहाँ पर वॉइड का अर्थ मैंने बताया, एबिस खाई होता है, वॉइड का मतलब खाली भी होता है कुछ, ठीक है, एम्प्टी स्पेस भी होता है, या वॉइड मतलब किसी चीज़ को नल एंड वॉइड घोषित कर देना भी होता है। स्टैगनेंट मतलब कुछ रुका हुआ है, मोशनलेस है। फेटल, डेडली, लीथल हमने इसके सिनोनिम पढ़े। इसके बाद हमने ऑब्लिगेटरी पढ़ा जो कंपलसरी है, जो करना ही पड़े, मैंडेटरी है, कंपलसरी, प्रेस्क्राइब्ड है। साथ साथ हिस्टेरिकल हमने पढ़ा, मतलब बहुत ही ज़्यादा ड्रामेटिक है, बहुत ज़्यादा फनी है, ठीक है, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, इमोशनल है, बहुत अधिक डिलीरियस है, अनहिंज्ड है, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी, ठीक है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very good day. PDF आप ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं, अगर आप बैचेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं। इंग्लिश का बैच है, अगर आप कंप्लीट इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो भी आप बैच में एनरोल कर सकते हैं। ऑफिसर्स बैच है, सारे बैचेस में आप एनरोल कर सकते हैं। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a very great day. Thank you so much, bye bye.